Hello and जय हिंद student, welcome back to your own channel sirtarunrupani। ये एक्सक्लूसिव चैनल है आईसीएसई बोर्ड स्टूडेंट्स के लिए और आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज बारी है Mole Concept की। हाँ, ये चैप्टर बहुत बहुत सिंपल है और स्कोरिंग है। सच कह रहा हूं, ये चैप्टर आपके लिए, यस आपके लिए, आपके लिए ही डेडिकेटेड बनाया जा रहा है आज, क्योंकि आप में से बहुत सारे मेरे सुपरस्टार्स लिख रहे थे कि sir mole concept stoichiometry as per the latest 24 session के अकॉर्डिंग सर प्लीज बताइए। तो चलिए आज का टॉपिक यहीं से स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले कुछ डेफिनेशंस, मीनिंग्स और सब पर न्यूमेरिकल, हर एक टॉपिक पर न्यूमेरिकल करेंगे। तो इसमें एक टॉपिक है गे लुसेक्स लॉ। हाँ, गैसेस के कंबाइन करने पर उनका एक सर्टन, उनका एक सर्टन रेशियो होता है और जो प्रोडक्ट फॉर्म होता है वो भी एक सर्टन रेशियो में होता है। तो दो बातें निकली गैसेस के रिएक्टेंट्स में। हाँ, गैसेस के रिएक्शन में जब गैस रिएक्ट कर रही होती है तो उनमें रिएक्शंस में जो वॉल्यूम होता है वो एक सिंपल रेशियो में होता है, अर्थात सिंपल नंबर में होता है, और उनका वॉल्यूम टू दी प्रोडक्ट भी, उनका वॉल्यूम भी प्रोडक्ट भी एक रेशियो, एक नंबर में होता है। बस इतनी सी बात है। याद रखिएगा, गे लुसेक्स लॉ गैसेस पे अप्लाई हो रहा है, लिक्विड्स पे, सॉलिड्स पे अप्लाई नहीं हो रहा है। ठीक है, तो गे लुसेक्स लॉ न्यूमेरिकल सॉल्व करने का एक बहुत आसान मंत्र है। हाँ, याद रखिएगा, बट ये सिर्फ वॉल्यूम ऑफ गैसेस बताने में मदद करेगा, वेट निकाल नहीं सकता गे लुसेक्स लॉ। जी नहीं, आप उसमें वेट नहीं निकाल सकते हैं, वॉल्यूम ऑफ गैसेस निकाल सकते हैं। आइए एक एग्जांपल से समझते हैं। स्क्रीन पे आप देख रहे हैं कि एक रिएक्शन दिखाई दे रहा होगा आपको। आप देखेंगे कि reaction between nitrogen and hydrogen हो रहा है। कहां? ये रहा reaction nitrogen and hydrogen combine होके क्या बन जा रहे हैं? अमोनिया बन जा रहे हैं। So nitrogen combines with hydrogen to form ammonia. तो पहले दो ये जो केमिकल है ये हमारे हैं रिएक्टेंट्स, और जो ये प्रोड्यूस कर रहे हैं ये है हमारा प्रोडक्ट। चलिए, ये तो आप जानते थे। अब इनका बैलेंसिंग होना बहुत जरूरी है। क्या ये इक्वेशन बैलेंस्ड है? जवाब है हाँ, ये इक्वेशन बैलेंस्ड है। तो अब जो इनका कोफिशिएंट है, कोफिशिएंट, अरे भाई जो आगे नंबर लिखा होता है उसको कहते हैं कोफिशिएंट। उसके कोफिशिएंट को, जैसे नाइट्रोजन के आगे कोई नंबर नहीं है तो उसकी वैल्यू होगी वन, यहां रहा हाइड्रोजन, इसके आगे है थ्री, तो वन इज टू थ्री, और या अमोनिया के आगे हाँ लिखा है टू, तो यही इसका रेशियो है। इसी रेशियो से हम गैसेस के वॉल्यूम को निकाल सकते हैं। सच में? हाँ, सच में निकाल सकते हैं। आइए एक एग्जांपल से और समझाएंगे, फिर आपको इस पे न्यूमेरिकल भी दिखाएंगे। हाँ दिखाएंगे नहीं, आपके साथ न्यूमेरिकल मैं और आप मिलके करेंगे। चलिए समझते हैं गेलुसेक्स लॉ के एक और एग्जांपल से। देखिए अब फिर दो गैसेस कंबाइन कर रही हैं। इस बार जो गैस दो कंबाइन कर रही है वो है carbon monoxide. Carbon monoxide combine कर रही है ऑक्सीजन के साथ और बन जा रही है कार्बन डाइऑक्साइड। पक्का? तो ये जो कार्बन मोनोऑक्साइड है इसके आगे जो नंबर ये टू दिख रहा है, ये क्या बता रहा है? यही कोफिशिएंट इसका वॉल्यूम, हाँ इसका मोल बता रहा है। तो यहां पर कार्बन मोनोऑक्साइड का दो मोल है, ऑक्सीजन के आगे देखिए नंबर नहीं है तो नहीं है तो वॉल्यूम हो जाएगी, मोल हो जाएगा वन, और कार्बन डाइऑक्साइड के आगे देखिए क्या लिखा है two, so two is to one is to two. यही सिंपल रेशियो बताता है गेलुसेक्स लॉ, जिससे गैसेस के वॉल्यूम निकाले जा सकते हैं। हाँ, इसी रेशियो से हम गैसेस के वॉल्यूम निकालेंगे। आइए देखते हैं एग्जाम्पल से एक न्यूमेरिकल के। स्क्रीन पे देखिए आपके पास एक न्यूमेरिकल आ चुका है। चलिए, देखना नहीं है, याद रखिएगा सुपरस्टार है तो प्लीज बिहेव लाइक सुपरस्टार। हाँ, कभी आपने देखा है रजनी सर को कुछ हाँ गलत तरीके से किसी के साथ बिहेव करते हुए? नहीं, वो सुपरस्टार है। क्या कभी आपने देखा है? यस। क्या कभी आपने देखा है हाँ सुपरस्टार अमिताभ बच्चन को? जी नहीं, किसी के साथ बदतमीजी मिसबिहेव करते हुए। वो अपने एथिक्स के साथ कल्चरली बॉन्ड है। तो सच्चे सुपरस्टार की तरह, यस, जब आप बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ रहे हैं, जब आपको 2024 अपना लक्ष्य दिखाई दे रहा है, तो प्लीज साथ में लगाइए, देखिए मत। हाँ, क्योंकि केमिस्ट्री numericals देखने की चीज नहीं है। हाँ, मैं तो हमेशा कहता हूं कि ये सारा कुछ आपकी मुट्ठी में है, आपके पास एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है अपने आप को साबित करने की टेंथ के बोर्ड से। हाँ, पूरी दुनिया तुम्हारा लोहा माने, ऐसा कर दिखाओ। चलिए स्टार्ट करते हैं। आपके पास स्क्रीन पे एक क्वेश्चन, क्वेश्चन में पूछा गया है व्हाट वॉल्यूम ऑफ ऑक्सीजन, मतलब किसकी वॉल्यूम निकालनी है हमें, ऑक्सीजन की वॉल्यूम निकालनी है, will be required to burn 200 ml of acetylene. Given किसकी वॉल्यूम है, एसिटिलीन, ये रहा acetylene. What would be the volume of carbon dioxide, और दूसरा question volume of carbon dioxide, दो गैसेस की वॉल्यूम निकालनी है। ये रहा एक बैलेंस्ड इक्वेशन। हाँ, इक्वेशन अगर बैलेंस नहीं होगा या इक्वेशन नहीं गिवन होगा तो आपको लिखना पड़ेगा। याद रखिएगा क्वेश्चंस में यूजुअली इक्वेशंस दी रहती हैं, आपको बैलेंस्ड करना होता है, हाँ बैलेंसिंग करना होता है। चलिए, तो आपको पता चल गया कि two volume, two volume of gas है एसिटिलीन, दिख रहा है साफ साफ, एसिटिलीन गैस आपकी टू वॉल्यूम है, ऑक्सीजन गैस आपकी फाइव वॉल्यूम है, कार्बन डाइऑक्साइड आपकी फोर वॉल्यूम है। हाँ, आपसे पता क्या करना है, आपको पता करना है कि ऑक्सीजन का वॉल्यूम कितना है। तो हमें गिवन किसका वॉल्यूम है, हमें गिवन है एसिटिलीन का वॉल्यूम। अगर किसी एक गैस का, प्लीज बहुत ध्यान से सुनिएगा, किसी एक गैस का वॉल्यूम दिया हो तो उसी से इक्वेशन बना लीजिए। सही सुन रहे हैं? उससे क्या करिए, एक स्टेटमेंट बना लीजिए, इक्वेशन बना लीजिए और उसी से सॉल्व करिए, जैसे आप यूनिटरी मेथड करते हैं। नहीं, आइए समझाते हैं कैसे कर रहा हूं। तो आपको वॉल्यूम दी हुई है एसिटिलीन की, ये रही 200 ml। चलिए, ये आपके पास गिवन है 200 ml, इसी से स्टेटमेंट बनेगा आपका। क्या लिखेंगे आप, 2 volume of acetylene is equal to 200 ml। ये रहा पहला स्टेटमेंट। कैसे पता चला, क्योंकि इसके आगे 2 लिखा था एसिटिलीन के आगे, तो 1 वॉल्यूम की वैल्यू कितनी होगी, जब दो वॉल्यूम की वैल्यू 200 है तो 1 वॉल्यूम की वैल्यू होगी 200 upon 2, so you will get 100 ml। मेरा क्वेश्चन में आपको 1 वॉल्यूम की जैसे ही वैल्यू आ गई, अब आपको निकालना है 5 वॉल्यूम। हाँ, 5 वॉल्यूम क्यों, क्योंकि ऑक्सीजन की वैल्यू है 5, तो 5 वॉल्यूम की वैल्यू क्या होगी, तो 5 वॉल्यूम ऑफ गैस की वैल्यू होगी 100 इंटू 5, क्योंकि 1 की वैल्यू 100 आ गई है तो 5 की वैल्यू 500 ml होगी। सो ये आपका क्या आंसर आ गया, ऑक्सीजन का वॉल्यूम आ गया, क्योंकि ऑक्सीजन का नंबर है 5। सिमिलरली 4, 4 किसका नंबर है, देखिए 4 दिया हुआ है वॉल्यूम ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड। तो आपको 1 की वैल्यू जैसे ही आ जाए, क्या चीज, एक की वैल्यू, एक की वॉल्यूम पता चल गई, ये रही 1 की वॉल्यूम जैसे ही मिल गई तो 4 की वॉल्यूम निकालना तो यस चुटकियों का काम है आपके लिए। सो 4 वॉल्यूम ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड निकालना हो तो 100 into four that is 400 ml। याद रखिएगा, यूनिट मिस मत करिएगा, please do not miss out the unit, number उस पर कट्टे हैं। यूनिट लिख दीजिए, एमएल में है वॉल्यूम, आप भी एमएल में ही लिखिए, मिलीलीटर में ही लिखिए। क्या कहते हैं, इजी है ना? आओ थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, इस न्यूमेरिकल को थोड़ा सा और आगे लेके चलते हैं। स्क्रीन पर देखिए, आइए क्या स्क्रीन पर देखते हैं। If six litre of hydrogen आपके पास दिया हुआ है, वॉल्यूम दे दिया है, किसका वॉल्यूम दे दिया है? सिक्स लीटर ऑफ हाइड्रोजन। और क्या दिया हुआ है आपके पास? Six litre of hydrogen and 5.6 litre of chlorine. जब दो गैस दे दिया करे, हाँ, एक रिएक्शन और दो वॉल्यूम दे दिया जाए तो सावधान, विश्राम, नहीं नहीं बोला नहीं, ध्यान से सुनिएगा मेरी बात को। अगर आपको किसी एक रिएक्शन में गैसेस की दो वॉल्यूम दे दे तो थोड़ा सा केयरफुल हो जाइए। क्या केयरफुल होना है? जैसे हमारे केस में रिएक्शन है हाइड्रोजन का वन वॉल्यूम, क्योंकि आगे नंबर कुछ नहीं है तो वन वॉल्यूम है, क्लोरीन का भी वन वॉल्यूम है, पर जो गैस प्रोड्यूस हो रही है वो टू वॉल्यूम है। That means आपका सिंपल रेशियो क्या आ रहा है, one is to one is to two. ध्यान से देखने लायक बात क्या है कि दो वॉल्यूम दिया हुआ है आपको, हाइड्रोजन का वॉल्यूम दिया हुआ है सिक्स लीटर और आपको क्लोरीन का वॉल्यूम दिया हुआ है 5.6 लीटर दे दिया। तो अब आप सोचेंगे कि सर वन वॉल्यूम तो दोनों का दे दिया, किससे शुरू करूं? तो जिसका वॉल्यूम लोएस्ट होगा आप उससे शुरू करेंगे। फिर से सुन लीजिए, the minimum yes of the value of one, जिसके वन वॉल्यूम की वैल्यू छोटी होगी उससे, हाँ उससे आप शुरू करेंगे। ध्यान से सुन लिया मेरी बात को? तो इसका मतलब है आपको शुरू करना है वॉल्यूम ऑफ क्लोरीन से, क्योंकि वन वॉल्यूम ऑफ क्लोरीन छोटा दिया है। तो अगर दो गैसेस दी हो, दोनों के वॉल्यूम अगर दिए हो, तो आप देखिएगा कि किसका वन वॉल्यूम छोटा है, वो आपका क्या होगा, पहला इक्वेशन बनेगा। जैसे मेरे केस में हम लिख सकते हैं one volume of chlorine is equal to 5.6, तो इसका मतलब है कि वन वॉल्यूम ऑफ हाइड्रोजन भी 5.6 लीटर ही होगा। देखा आपने, आपने हाइड्रोजन का वॉल्यूम यहां पे देखा है सिक्स, तो सिक्स तो टोटल वॉल्यूम है, इसका मतलब है सिक्स में से 5.6 लीटर हाइड्रोजन कंज्यूम्ड हो जाएगा। अभी भी 0.4 लीटर ऑफ हाइड्रोजन क्या हो जाएगा, रिमेनिंग। ध्यान दिया आपने, दोनों वॉल्यूम दी थी, इसीलिए बचा हुआ वॉल्यूम जो हो जाएगा वो हाइड्रोजन का रिमेनिंग हो जाएगा, रिजल्टिंग मिक्सचर हो जाएगा। इसका मतलब है कि हाइड्रोजन कंप्लीट बर्न नहीं हो रही है, तो जो कंप्लीट बर्न हो जाए वही आपका लिमिटिंग रिएजेंट होता है। फिर से छोटा वाला वॉल्यूम अगर किसी का है जिसका भी one volume of gas smallest number आएगा, दो नंबर गैसेस दी हो अगर, तो उसकी वैल्यू को आप लिमिटिंग रिएजेंट मान लीजिएगा। मान लीजिएगा कि वो पूरा क्या हो जाएगा, कंज्यूम्ड हो जाएगा, जैसे हमारे केस में हो रहा है। वन वॉल्यूम ऑफ क्लोरीन 5.6 लीटर है, तो उसी तरह से वन वॉल्यूम ऑफ हाइड्रोजन भी, क्यों हाइड्रोजन का वन वॉल्यूम क्यों? क्योंकि आगे देखिए कोई नंबर नहीं है, जब आगे कोई नंबर नहीं होता है उसको वन वैल्यू मानते हैं। वन वॉल्यूम ऑफ हाइड्रोजन की वैल्यू भी 5.6 आ जाएगी, और हमारे पास तो हाइड्रोजन का नंबर दिया हुआ है ऑलरेडी, हाँ दिया हुआ है नंबर सिक्स लीटर, पर मैंने कहा छोटे वाले से स्टार्ट करेंगे। इससे बचा हुआ जो वॉल्यूम आया वो हाइड्रोजन का क्या मान लिया जाएगा, मान लिया जाएगा कि ये अनकंबाइंड है, रिमेनिंग हाइड्रोजन है। और बचा कौन, अब आपको पता करना है कि HCl गैस का वॉल्यूम क्या होगा। अरे भाई जब वन वॉल्यूम की वैल्यू दी हुई है ऑलरेडी, वन वॉल्यूम, देखिए आपको वन वॉल्यूम ऑफ क्लोरीन मालूम है तो टू वॉल्यूम निकालना है, डबल कर दो ना भाई। अगर तुम्हें बता दें कि एक, चलो एक पेन 5.6 रुपीस की है तो दो पेन कितने की होगी, डबल कर दो ना, तो टू वॉल्यूम ऑफ HCl हो जाएगी 5.6 into two and this will become 11.2 litre. So your answer is now hydrochloride, hydrogen chloride gas 11.2 litre होगी, और हाइड्रोजन जो रिमेनिंग हो जाएगी जो कि अनकंबाइंड रहेगी वो हो जाएगी 0.4 litre. This is what is used when two gases are there. चलिए आगे बढ़ जाते हैं, क्वेश्चन गायब नहीं, चलिए आगे बढ़ जाते हैं और अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। इस बार क्वेश्चन है, थोड़ा ध्यान से देखिएगा, ये क्वेश्चन थोड़ा हट के है बट हाँ ये आपको आता है। हाँ चलिए, इस बार दिख रहा है कि 200 ml ऑफ एसिटिलीन, इस बार जो गैस है वो है 200 centimetre cube of sorry ethylene is burnt in just sufficient air. इसको बर्न कर रहे हैं एयर में जिसमें 20% ऑक्सीजन है, और ये रही, तो मुझे पास बैलेंस्ड इक्वेशन दी हुई है, मैं वॉल्यूम लिखना शुरू कर दूं।
हाँ, मेरे पास वॉल्यूम आ गई, इथाइलिन की वॉल्यूम है वन, ऑक्सीजन की वॉल्यूम है थ्री, कार्बन डाइऑक्साइड की वॉल्यूम है टू। अच्छा, स्टीम दे दिया है, मतलब गैस दे दिया है, तो स्टीम की वॉल्यूम भी है टू। याद रखिएगा, लिक्विड होता, वाटर सिर्फ होता तो उसकी वॉल्यूम जीरो हो जाती, क्योंकि गेलुसेक्स लॉ लिक्विड पे, सॉलिड्स पे अप्लाई नहीं होता है। चलिए देखते हैं आपको क्या गिवन है। आपको पता करना है composition of the resulting mixture. तो अगर वन वॉल्यूम की वैल्यू दी हुई है, वन वॉल्यूम की वैल्यू दी हुई है 200 सेंटीमीटर क्यूब, इसका मतलब है कि आपका तो काम इसने आसान कर दिया, सीधे सीधे स्टेटमेंट बन जाएगी one volume of ethylene that is C two H four अगर 200 सेंटीमीटर क्यूब के बराबर है, तो जब इसका वन वैल्यू दिया ही हुआ है तो निकालने की तो जरूरत है ही नहीं। अब किसको निकालना है? कार्बन डाइऑक्साइड को निकालना है, तो बहुत आसान से निकाल सकते हैं। टू वॉल्यूम, क्यों टू लिया? क्योंकि कार्बन का नंबर क्या है? टू। तो two volume of carbon dioxide की वैल्यू कितनी होगी? टू इंटू टू हंड्रेड। अरे भाई, जब वन की वैल्यू मालूम चल गई तो तुम्हें पता चल गया है कि एक पेन दो सौ रुपए की है। हाँ, पेरे काडे की होगी भाई, अरे किसी ब्रांडेड कंपनी की होगी। एक पेन, एग्जांपल दे रहा हूं, एक पेन अगर दो सौ रुपए की, दो पेन कितने की होगी? चार सौ रुपए की। बस यही यूनिटरी मेथड लगाना है गेलुसेक्स लॉ में। तो दो की वैल्यू कितनी आ जाएगी? 400 सेंटीमीटर क्यूब। सिमिलरली आपको स्टीम की भी वैल्यू आ गई, इसका मतलब है आपके पास कार्बन डाइऑक्साइड की वॉल्यूम आ गई, क्या वैल्यू आ गई? 400 सेंटीमीटर क्यूब। स्टीम की वैल्यू भी आ गई 400 सेंटीमीटर क्यूब। और किसकी वैल्यू है? ऑक्सीजन। ये रहा ऑक्सीजन, जरा ध्यान से देखिए, ऑक्सीजन के आगे क्या नंबर है? थ्री। तो जब वन की वैल्यू 200 है तो थ्री वॉल्यूम ऑफ ऑक्सीजन की वैल्यू कितनी होगी? सिंपल है, 200 hundred into three that means six hundred। पर एक नई चीज क्या आ गई, इसमें लिखा हुआ है कि जो ऑक्सीजन है वो 20% है। इसका मतलब ये जो 600 है ये तो सिर्फ 20% है, तो बची बाकी गैस क्या है? हाँ, वो जो रिएक्ट नहीं कर रही है, ठीक है ना। तो इसका मतलब ये समझ में आया कि ये जो ऑक्सीजन है वो तो कंबाइन हो गई, वो तो बर्न हो गई, तो बची कौन? आपको तो पूछा था बची हुई गैस बताओ, रिजल्टिंग गैस। तो मुझे ये पता चल गया कि ऑक्सीजन इज 20% तो अनकंबाइंड गैस या अनरिएक्टिव गैस कितनी होगी, अर्थात रिमेनिंग गैस कितनी होगी। तो रिमेनिंग गैस होगी 80%, और यही 80% वाली गैस का नंबर हमें नहीं मालूम है। अगर ऑक्सीजन 60% है तो ये रिमेनिंग गैस अनकंबाइंड गैस क्या है, है ना, जो अनरिएक्टिव गैस है वो कितनी है। आइए इसके लिए क्या करेंगे, आपको पता करना है कि इस 80% की वैल्यू कितनी है और आपके पास गिवन है 20%, तो आप क्या करेंगे, वैल्यू निकाल देंगे। अनकंबाइंड या अनरिएक्टिव गैसेस की वैल्यू कैसे निकलेगी, 80% इसका नंबर है अपॉन 20% इंटू 600। सॉल्व कर लीजिए, आपके पास आपका आंसर आ गया। 21 जा 24 जा, सो 2400 सेंटीमीटर क्यूब आपकी क्या होगी, रिमेनिंग अनकंबाइंड अनरिएक्टिव गैस। हाँ भाई, अगर 20% ही रिएक्ट हो रहा है और 20% की वैल्यू हम 600 निकाल दे रहे हैं तो बाकी बचा 80%। हाँ भाई, 100% होता है ना टोटल परसेंटेज का। चलो क्लियर है, समझ में आ गया है तो एक जोरदार यहां पर लाइक लग करके आगे बढ़ जाते हैं, रुकना नहीं है। नोटबुक ओपन रहनी चाहिए, हर एक टाइप का क्वेश्चन, हर एक तरीके का क्वेश्चन आपको करा रहा हूं और आपको ये पूरा चैप्टर यहीं पे फिनिश करने वाला हूं। चलिए एवोगैड्रोस की बात करते हैं इसके बाद। तो एवोगैड्रो ने एक लॉ बनाया, कहा कि अगर equal volume of gases react करती हैं, ध्यान दीजिएगा कीवर्ड क्या है, वॉल्यूम ऑफ गैसेस इस बार क्या है, हर बार इस बार सेम है। तो इक्वल वॉल्यूम ऑफ गैसेस अगर रिएक्ट करती हैं तो it contains equal number of molecules. अगर वॉल्यूम सेम है तो मॉलिक्यूल भी सेम है, ये कहना है एवोगैड्रो जी का। और क्या बताया एवोगैड्रो ने? एवोगैड्रो ने यह भी बताया कि जो smallest particle of gas is the molecule. Gas के जो स्मॉलेस्ट पार्टिकल होते हैं वो मॉलिक्यूल होते हैं, नॉट दी एटम. ठीक है, though it may contain one, two और थ्री एटम। जिसे एग्जांपल के रूप में देखते हैं, नाइट्रोजन की बात करें तो नाइट्रोजन एक डायटोमिक गैस है। जी सही सुन रहे हैं, डायटोमिक गैस है, क्योंकि एक सिंगल नाइट्रोजन के एटम से नाइट्रोजन गैस नहीं बनी है, N2 से बनी है, तो made up of two atom. Similarly आप इसको देखिए, अमोनिया को देखिए, NH3, इसमें N नाइट्रोजन कितना है, वन। देखिए NH3 पर H कितना है, तीन, सो नाइट्रोजन यहां पर कितना है, वन। तो सिंगुलरली अर्थात अकेले जब नाइट्रोजन गैस की बात करोगे तो N2 हो जाएगा। क्या अलग से अकेले नाइट्रोजन गैस की बात करोगे जब भी, तो always it will be N2, क्योंकि ये एक डायटोमिक गैस है। ऑक्सीजन की बात करो, डायटोमिक गैस है O2, समझ गए। बट जब ये कंबाइन हो रही है, हाँ, जैसे एक मॉलिक्यूल ऑफ अमोनिया बन जा रही है, यहां पे नाइट्रोजन कितना है इस अमोनिया गैस के अंदर कितना है, देखिए N कितना है, N1, और हाइड्रोजन कितना है 3। क्लियर है? आइए मॉलिक्यूल और एटम तो आप समझ गए, थोड़ा सा डेफिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से भी देख लेते हैं। जब हम एटम की बात करते हैं तो वो सबसे स्मॉलेस्ट पार्टिकल होता है जो कि मे और may not take part in a chemical reaction. एक कीवर्ड है कि एटम सबसे छोटा होता है, ये तो आप जानते हैं, बट क्या ये जरूरी है कि एटम रिएक्शन में टेक पार्ट करे? एकदम कंपलसरी है। हाँ, ये वर्ड जो है it is the atom which actually take parts in the reaction. ठीक है, जब ये रिएक्शन में टेक पार्ट करता है तो क्या ये इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट करता है? इसका मतलब है क्या एटम अकेला पाया जा सकता है? हाँ भाई, जैसे मोनोएटॉमिक चीजें अकेली पाई जाती हैं, नियॉन, हाँ, आर्गन, क्रिप्टन, ये तो मोनोएटॉमिक हैं, सिंगुलरली पाए जाते हैं। इसका मतलब है कि एटम अकेला भी रह सकता है। और दूसरा मॉलिक्यूल क्या है? अगेन मॉलिक्यूल भी स्मॉलेस्ट पार्टिकल है, पर मॉलिक्यूल क्या करता है? एग्जिस्ट करता है अकेले में। ध्यान दिया, molecule can exist independently, atom के साथ ये रूल अप्लाई नहीं होता है, मे और मे नॉट। ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, एटॉमिसिटी जानते हैं कि कितने एटम्स जुड़ जाएं, कितने आदमी थे, हाँ अरे नहीं नहीं, कितने एटम्स थे कि जुड़ गए और बन गए एक मॉलिक्यूल, इसको बताता है एटॉमिसिटी। ठीक है, नंबर ऑफ एटम्स, एक साथ कितने एटम जुड़ेंगे ताकि एक वॉल्यूम, एक वॉल्यूम ऑफ अ एलिमेंट बन पाए, ऐसे को कहते हैं एटॉमिसिटी। तो अगर एक ही एटम एक मॉलिक्यूल बन जाता है तो मोनोएटॉमिक, जैसे आपने देखा helium, neon, argon. Diatomic, diatomic में दो एटम जब एक जैसे जुड़ेंगे तब जाकर के एक मॉलिक्यूल बनेगा, जैसे कि H2 की बात करते हैं। हाँ, H2, इसमें ये जो दो नीचे लिखा है ये क्या है? ये एटम है। तो आगे तो कुछ लिखा नहीं है, तो आगे क्या होगा? वन। तो इसका मतलब है कि वन मॉलिक्यूल, ध्यान से सुनिएगा मेरी बात को, one molecule of hydrogen is made up of two atoms of hydrogen chemically combined. देखा, दो हाइड्रोजन एटम जब तक नहीं जुड़ेंगे तब तक एक वॉल्यूम उसका नहीं बन पाएगा। यही रूल ऑक्सीजन, क्लोरीन और इवन नाइट्रोजन पे अप्लाई होती है। तो ये सब दो के रूप में दो एटम के साथ ही पाए जाते हैं, इसीलिए डायटोमिक है। सिमिलरली तीन सिमिलर एटम होंगे एक साथ जैसे पाए जाएंगे, जैसे ओजोन, तीन के बाद चार वाले हो जाएंगे तो हो जाएगा फॉस्फोरस। फॉस्फोरस टेट्रा एटॉमिक है, मतलब चार फॉस्फोरस के एटम जुड़ेंगे तब एक हाँ फॉस्फोरस का मॉलिक्यूल बनेगा। उसी तरह से ऑक्टा एटॉमिक, ऑक्टा आठ, ठीक है, एग्जाम्पल है सल्फर का। अच्छा, कभी कभी क्या होता है, एटम एक जैसे हो, क्या हो, एक जैसे एटम हो, तो हम इसे कहते हैं मोनोएटॉमिक। और ऐसे मॉलिक्यूल जिसमें एक जैसे एटम हो, अरे भाई फॉस्फोरस में तो चार फॉस्फोरस के एटम हैं और ओजोन मॉलिक्यूल में तीन ऑक्सीजन एटम है। देखो ना, O three, तीन एटम है, फॉस्फोरस P four, चार एटम है, तो पर ये सेम है और सारे एटम सेम है, होमोएटॉमिक है। तो हेटेरोएटॉमिक क्या होता है? हेटेरो में क्या होता है, जब मॉलिक्यूल बनाना होता है तो अलग अलग एलिमेंट्स के एटम जुड़ जाते हैं और बन जाते हैं, जैसे कि HCl बना है एक हाइड्रोजन से और एक क्लोरीन से। चलिए एवोगैड्रो के बेस्ड न्यूमेरिकल देखते हैं। चलिए, तो एवोगैड्रो ने क्या बताया, अगर क्या हो, गैसेस का वॉल्यूम, गैसेस का वॉल्यूम अगर सेम है, ध्यान से सुन लीजिएगा, तो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स भी सेम होगा। समझ गए, ये है एवोगैड्रो। तो क्या है, पहला कह रहा है कि अगर आपको एक गिवन कंडीशन है, टेम्परेचर और प्रेशर सेम है, आपने दो लीटर कार्बन डाइऑक्साइड, तीन लीटर क्लोरीन, पांच लीटर हाइड्रोजन, चार litre nitrogen, one litre sulphur dioxide, सबकी volume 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 दी। पूछा है कि सबसे ज्यादा नंबर ऑफ मॉलिक्यूल किसमें होंगे? अरे भाई जिसकी वॉल्यूम सबसे ज्यादा होगी उसी में होंगे। तो आपका जवाब होना चाहिए five litre of hydrogen. Similarly सबसे कम किसमें होंगे? तो सबसे कम नंबर कौन सा दिख रहा है? One litre of sulphur dioxide. Simple. ये तो बहुत आसान क्वेश्चन हो गया, हाँ कुछ टू इजी हो गया। चलो और आगे बढ़ते हैं। If 50 cc of a gas, एक गैस है जिसका 50 सेंटीमीटर क्यूब की वैल्यू है y, 50 cc ऑफ गैस के अंदर क्या वैल्यू है, कितने मॉलिक्यूल्स हैं, 50 मॉलिक्यूल हैं। तो देखिए ये हो गया वॉल्यूम और ये हो गया मॉलिक्यूल। यही तो बताया था ना एवोगैड्रोज ने कि अगर क्या हो, सिमिलर, सिमिलर वॉल्यूम होगा तो सिमिलर नंबर ऑफ क्या होगा, मॉलिक्यूल्स भी होंगे, यही बताया था। तो अब ये तो गैस ए है बट ठीक है, पूछा किसका मॉलिक्यूल है, पूछा मॉलिक्यूल आपका गैस बी से है, पर उसकी वॉल्यूम देखिए क्या है, उसकी वॉल्यूम है 25 सीसी। तो इसके 1 सीसी की वैल्यू निकाल दें क्या? हाँ निकाल देते हैं। इसके 1 सीसी की वैल्यू होगी y upon fifty, इतना मॉलिक्यूल, ठीक है। और 25 सीसी की वैल्यू निकालनी है। अरे ये तो यूनिटरी मेथड लग गया, क्या बात है, है ना। तो y upon fifty into twenty five, आपका जो आंसर आ रहा होगा वो होगा y upon two molecules. पूरा लिख दीजिए y upon two molecules. Clear है, समझ में आ गया है? चलो आगे बढ़ने की तैयारी करते हैं। रुकना, थमना, ठहरना एकदम नहीं है जब तक ये चैप्टर का कंसेप्ट क्लियर ना हो जाए। आइए बढ़ते हैं। Oxygen oxidizes ethyne to carbon dioxide. चलो रिएक्शन दिख रहा है क्लियरली आपको, एक रिएक्शन दिख रहा है, ये रहा एक गैस इथाइन कंबाइन हो रही है ऑक्सीजन के साथ, फॉर्म कर रही है कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर। चलिए पूछा क्या है आपसे, व्हाट वॉल्यूम ऑफ इथाइन, आपको इथाइन का वॉल्यूम पूछा है और दे किसका वॉल्यूम रहा है, 8.4 लीटर ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड। जरा कार्बन डाइऑक्साइड का वॉल्यूम देखिए, 4 वॉल्यूम है। कैसे मालूम चला? क्योंकि 4 इसका क्या है, कोफिशिएंट है। हाँ भाई 4 आगे जो नंबर दिया है वो। सो आप स्टेटमेंट बना सकते हैं, 4 volume of carbon dioxide will produce 8.4 litre. तो 1 वॉल्यूम की वैल्यू कितनी होगी? 1 वॉल्यूम की होगी 8.4 upon 4 and this will give you 2.1 litre. आपको निकालना कितने वॉल्यूम की वैल्यू है, आपको निकालना है किसकी वॉल्यूम, किसका निकालना है, वॉल्यूम ऑफ इथाइन का निकालना है। और इथाइन का नंबर क्या है, इथाइन का नंबर है 2। सो आपको इसकी वॉल्यूम चाहिए। तो जब एक की वैल्यू आ गई, एक की वैल्यू आ गई तो दो की वैल्यू निकालने में थोड़ा देर लगेगी। सो दो की वैल्यू हो जाएगी 2.1 into two and this will give you 4.2 litre. चलो इससे आसान तो मुझे नहीं लगता है कुछ हो सकता है। हाँ ये तो बहुत बेसिक क्वेश्चन है और हमने अप्लाई किया इसमें गे लुसेक्स लॉ को। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। What volume of oxygen is required to completely burn 90 decimeter cube of butane? आपको दिया है ब्यूटेन, ब्यूटेन का नंबर ये रहा, ब्यूटेन का वॉल्यूम ये रहा, देखिए टू वॉल्यूम ब्यूटेन, क्योंकि ब्यूटेन होता है सी फोर एच टेन। अरे भाई बी यू टी ब्यूट है ना, ब्यूट से पता चल जाता है कि कार्बन के फोर एटम्स होंगे, ठीक है। तो कार्बन के फोर एटम्स हैं इसलिए ब्यूटेन है। तो आप स्टार्ट करेंगे टू वॉल्यूम ऑफ ब्यूटेन, अगर दो वॉल्यूम की वैल्यू है 90 डेसीमीटर क्यूब, तो वन वॉल्यूम की वैल्यू कितनी होगी? दैट इज 90 अपॉन 2, हाँ भाई 45। पर पूछा किसकी वैल्यू है? पूछा है व्हाट वॉल्यूम ऑफ ऑक्सीजन, और ऑक्सीजन के आगे नंबर कितना है? 13। तो जब वन की वैल्यू आ गई तो 13 तो चुटकियों में आ जाएगा। चलो 13 वॉल्यूम ऑफ ऑक्सीजन की वैल्यू निकालते हैं। कैसे निकलेगा? 45 इंटू 13, 13 5 जा 65, 13 4 जा 52, 52 और 6 58, सो 585 डेसीमीटर क्यूब। क्या कहते हैं? बहुत क्लियर है, एकदम समझ में आ गया है। आगे बढ़ जाया जाए, चलो आगे बढ़ते हैं, रुकते नहीं है। हाँ, साथ में नहीं लगा रहे हो तो प्लीज ऐसी गलती नहीं करेंगे आप। अगर सच्चे सुपरस्टार होंगे तो ये गलतियां आप नहीं करेंगे, क्योंकि एकदम बेसिक से बता रहा हूं, एकदम नीचे ग्रास लेवल से बता रहा हूं, और आपको इस क्वेश्चंस को लगाना है। यस, आपको अगर आता है, अगर आपको लगता है यू आर कॉन्फिडेंट इनफ और आप खुद कर सकते हैं तो बहुत अच्छा है। I am really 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 grateful कि आप इसको कर पा रहे हैं। बट आप अपने आप को चेक करिए, कैसे? आप पॉज कर दीजिए क्वेश्चन देखने के बाद, हाँ पॉज कर दीजिए क्वेश्चन देखने के बाद, आगे मत बढ़िए और अपने आप सॉल्व कर दीजिए मेरे सॉल्व करने से पहले। सॉल्व करने के बाद मेरे साथ अपने आंसर को मैच कराइए। That's it, you are done. हाँ, आपकी तैयारी भी हो गई है और आप कंफर्म भी हैं कि आपको सही आ रहा है। चलिए, रिलेटिव एटॉमिक मास को कई बार एटॉमिक वेट बोलते हैं। क्या एटॉमिक मास अगर किसी एलिमेंट्स के एडअप कर दिए जाएं, हाँ किसी मॉलिक्यूल के एडअप कर दिए जाएं, तो वो एटॉमिक वेट बन जाता है, ठीक है। और एटॉमिक वेट को मेजर करने के लिए आप ये भी लगा सकते हैं, mass of one atom of element upon one by twelfth of the carbon, क्योंकि कार्बन से one twelfth of the carbon से क्या करते हैं, उसके मास को कंपेयर करते हैं। और जब भी हम किसी का एटॉमिक मास मेजर करते हैं, किसी का एटॉमिक मास निकालते हैं, तो यूनिट लगाते हैं ए एम यू या सिंपली यू। हाँ, यू यूनिफाइड एटॉमिक मास।
चलिए रिलेटिव मॉलिक्यूलर मास, तो पूरे मॉलिक्यूल का मास, अरे भाई जैसे एटम का मास था, जैसे एटम जैसे ऑक्सीजन का मास देखा आपने O2, पर अब कार्बन डाइऑक्साइड का मास, तो ये क्या है? रिलेटिव मॉलिक्यूलर मास। एक एग्जांपल से रूप में relative molecular mass of sulphuric acid. चलिए देखते हैं relative molecular mass of sulphuric acid. तो सल्फ्यूरिक एसिड का फॉर्मूला पहले H2SO4, तो हाइड्रोजन का एटॉमिक मास कितना होता है 1, और इसमें नंबर ऑफ एटम है 2, सो 1 इंटू 2। और सल्फर का एटॉमिक मास कितना होता है 32। सिमिलरली ऑक्सीजन का एटॉमिक मास होता है 16, पर आगे क्या है 4, एटम है 4, तो 16 इंटू 4। बस आपने इसको जहां ऐड किया आपका आ जाएगा relative molecular mass 2 plus 32 plus 64, so your answer is 98। हाँ भाई जी लिख दो, ग्राम में लिख दो, तो ये ग्राम मॉलिक्यूलर मास बन जाएगा। क्या सही सुन रहे हैं? अगर आपने इसमें जी लगा दिया तो ये ग्राम मॉलिक्यूलर मास बन जाएगा, यू लगा, ए एम यू लगा दिया तो एटॉमिक मास बन जाएगा। ठीक है, चलिए अब आपको क्या करना है, मॉलिक्यूलर मास निकालना है, मॉलिक्यूलर वेट निकालना है। किस किस का निकालना है? कॉपर सल्फेट क्रिस्टल का निकालना है। चलिए मैं और आप मिलके निकालते हैं। किसका? कॉपर सल्फेट क्रिस्टल का एटॉमिक सॉरी मॉलिक्यूलर मास निकालना है। सबसे बात सबसे पहले लिखते हैं कॉपर, तो कॉपर सल्फेट ये रहा, ये जो 5H2O है वो क्या शो कर रहा है? हाँ, ये डॉट 5H2O क्या इंडिकेट कर रहा है इसमें कि वाटर इज लूजली कंबाइंड। हाँ, जब किसी में डॉट लिखा हो तो समझ जाइए कि उसके अंदर ये जो डॉट है वो लूजली कंबाइंड शब्द के लिए, ये क्रिस्टल रूप में है इसीलिए, हाँ ब्लू कलर का होता है। तो कॉपर का एटॉमिक मास ले लेंगे, ये रहा 63 एटॉमिक मास ऑफ कॉपर, सल्फर का 32, ऑक्सीजन का 16 मल्टीप्लाइड बाय 4, क्यों? क्योंकि O4 है। फिर आगे क्या करेंगे, प्लस 5 और हाइड्रोजन का मास है 1 इंटू टू, ये रहा H2, और प्लस अगेन 16, O के लिए 16। अब आपके पास relative molecular mass of copper sulphate crystal आ जाएगा। प्लस करिए फटाफट जरा से जल्दी से, तो देखिए 63.5 plus 32 plus 64 plus 5 into eighteen, that is 90। हाँ भाई बताइए, 5 इंटू एटी करेंगे तो 90 आ जाएगा। 63.5, 32.5, 64 प्लस 90, आपका आंसर आ जाना चाहिए।
249.5 AMU। अगर आप ग्राम में लिखेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा 249.5 ग्राम। क्या कहते हैं, अमोनियम सल्फेट का निकाल लेंगे? श्योर निकाल लेंगे, मैं यकीन के साथ कह सकता हूं निकाल लेंगे। हाँ, ये जो ब्रैकेट दिया होता है, ये जो टू लिखा है ब्रैकेट के बाहर, हाँ जैसा आप देख पा रहे हैं अमोनिया में ये जो टू लिखा है ये होल टू है। होल टू है मतलब जब आप एन एच फोर कर चुके होंगे तो जो वैल्यू आएगी इस पूरे वैल्यू को इस टू से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ जाते हैं और क्वेश्चंस करते हैं। अब आपको निकालना है ग्राम एटॉमिक मास। तो अगर किसी का एटॉमिक मास निकाल रहे हैं तो इसका मतलब है उस एलिमेंट का मास ग्राम में निकाल रहे हैं, बाकी सब कुछ सेम है भाई, कोई नई चीज नहीं बता रहे हैं। रिलेटिव वर्ड में आपको एएमयू लगाना होता है और ग्राम एटॉमिक मास में वही चीज है भाई, सब कुछ सेम है, बस आप उसमें जी लगा दीजिए। जैसे आपको एटॉमिक मास ऑफ ऑक्सीजन मालूम है, अगर आप एएमयू में लिखेंगे तो 16 एएमयू है, वो है रिलेटिव एटॉमिक मास है, पर इसी में 16 ग्राम लिख देंगे तो ये ग्राम एटॉमिक मास हो जाएगा। किसी की वैल्यू ग्राम में नापोगे तो उसका नाम हो जाएगा ग्राम एटॉमिक मास। समझ गए? ग्राम मॉलिक्यूलर मास भी है इसी तरह से। आइए अब वर्ड आ रहा है मोल। हाँ बोलो क्या है मोल? हाँ, जब हम बात करते हैं मोल की तो मोल एक नंबर है। जैसे कि आपने सुना होगा वन स्कोर। क्या होता है वन स्कोर? अगर आपसे पूछे वन स्कोर तो वन स्कोर की वैल्यू होती है ट्वेंटी। अरे वन दर्जन, आसान नंबर बोलता हूं, एक दर्जन क्या है? बीस। अब किसी भी चीज का बीस यूनिट, अब वो बीस पेंसिल हो सकती है, स्कोर की बात कर रहे हैं, बीस पेंसिल हो सकती है, बीस, बीस प्लेट हो सकती है, हाँ बीस स्पून हो सकते हैं। तो one score, one score, one score. तो जैसे स्कोर क्या लिखा मैंने, S C O R E, one score is equal to twenty unit. तो ये जो बीस नंबर है वो स्कोर को बताता है। उसी तरह से अगर वन दर्जन की मुझसे बात करोगे तो वन दर्जन में कोई भी चीज जब बारह होती है तो हम उसको कहते हैं वन दर्जन। अब आप वन दर्जन बनाना खरीद के ले आओ तो कितना बनाना मेरे लिए लेके आओगे बाजार से? कितना लेके आओगे? बारह ले आओगे। और वन दर्जन पेंसिल लाना होगा तो बारह पेंसिल ले आओगे। क्लियर है? उसी तरह से मोल भी है।
मोल एक नंबर है। हाँ, मोल एक नंबर है। मोल जो है वो हीप वर्ड से बनाया गया है। क्या? हाँ, एक लैटिन वर्ड है जिसका मतलब होता है हीप, मतलब ढेर। तो mole is the amount of a pure substance containing same number of chemical units. ठीक है ना, एक नंबर है, मैंने पहले ही बताया किसका नंबर है, प्योर सब्सटेंस के कलेक्शन का नंबर है। अच्छा, वैल्यू कितनी है इसकी, ये नंबर याद करना है। वैल्यू है 6.22 10 टू द पावर 23, ये नंबर है वन मोल। इसका मतलब है वन मोल किसी का भी, वन मोल कार्बन का, वन मोल नाइट्रोजन का, वन मोल ऑक्सीजन का, किसी का भी कह दो, वैल्यू कितने के बराबर होगी, 6.022 into ten to the power 23 units. मैं यूनिट वर्ड इसलिए कह रहा हूं कि अब वो एटम होगा, अब वो मॉलिक्यूल होगा, अब वो इलेक्ट्रॉन होगा, अब वो आयन होगा, सब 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 अलाउड है। क्लियर? पक्का? चलो आगे बढ़ते हैं। मोल की बात करते हैं। मोल एटम के साथ, मोल मॉलिक्यूल के साथ और मोलर वॉल्यूम के साथ भी आता है। जब हम बात करते हैं मोलर वॉल्यूम की तो हम बात करते हैं 22.4 लीटर की। सर ये क्या है? वन मोल में कितना वॉल्यूम होता है? One mole of any gas, कोई भी गैस, अब वो कार्बन हो, कार्बन डाइऑक्साइड हो, नाइट्रोजन हो, हाइड्रोजन हो, वन वॉल्यूम, वन मोल अगर पूछ लिया, one mole of any substance, मैंने सब्सटेंस लिखा, ध्यान दीजिए, क्या वैल्यू होगी? 22.4 डेसीमीटर क्यूब लीटर लिख दीजिए, या 22,400 सेंटीमीटर क्यूब या एमएल लिख दीजिए, आपकी मर्जी है, ये दोनों का मतलब सेम है। हाँ, बस मैंने डेसीमीटर क्यूब लिख दिया या लीटर लिख दिया, इट्स सेम थिंग। और या तो 22,400 सेंटीमीटर क्यूब या मिलीलीटर। ये है वन मोल किसी का भी, इसे मोलर वॉल्यूम के नाम से जानते हैं। फिक्स है, फिक्स वन मोल अगर पूछ लिया वॉल्यूम में तो ये फिक्स है, यही रहेगा। ठीक है, किसी का भी मोलर वॉल्यूम एट एसटीपी कितना होगा, किसी का भी, किसी का भी, और वन मोल नंबर पूछेंगे तो क्या हो जाएगा, 6.022 10 टू द पावर 23। अब नहीं भूलना है आपको। अब मोल करने से पहले कुछ गोल करना है आपको। हाँ, मतलब मजाक कर रहा हूं। मोल करने से पहले आपको एक फॉर्मूला याद करना है, बहुत बेसिक सा फॉर्मूला दूंगा। इस फॉर्मूले को अगर आपने याद कर लिया, मैं प्रॉमिस कर रहा हूं आपका मोल Yes, it will be as easy as your चुटकी। हाँ, आओ करते हैं। पहला फॉर्मूला है कि अगर आपको किसी का नंबर ऑफ मोल निकालना है, क्या मैं दे रहा हूं फॉर्मूला, नंबर ऑफ मोल निकालना है तो गिवन मास, गिवन मास क्या होता है भाई? जो मास किसी एलिमेंट की दी होती है उसे कहते हैं given mass upon molar mass. ठीक है, मोलर मास दे रहे हैं, लग रहा है घबरा रहे हो, अरे भाई रिलेटिव मॉलिक्यूलर मास लिख दे रहे हैं भाई, कंफ्यूज मत करो उस वैल्यू को। हाँ हाँ, ग्राम मॉलिक्यूलर मास लिख दो भाई, रिलेटिव हटा दो, चलो मतलब उसका मास जो है वो ग्राम में निकाल दो, जो आएगी वैल्यू ग्राम में उसका नाम हो जाएगा ग्राम मॉलिक्यूलर मास। तो गिवन मास को डिवाइड कर दो मोलर मास, अरे भाई एटॉमिक वेट से डिवाइड कर दो भाई, या ग्राम मॉलिक्यूलर मास से डिवाइड कर दो, नंबर ऑफ मोल आ जाए। कीवर्ड याद कर लीजिए, ये यूल कब लगाएंगे आप? जब आपके पास गिवन मास हो और आपके पास क्या हो, मोलर मास हो। मोलर मास आपको स्वयं निकालने आना चाहिए, क्वेश्चन में मोलर मास नहीं दिया होता है। फिर से सुन लीजिए, मोलर मास या ग्राम मॉलिक्यूलर मास आपको खुद निकालने आना चाहिए। अरे भाई इससे पहले पढ़ा था टॉपिक ना ग्राम मॉलिक्यूलर मास, अभी कॉपर सल्फेट का निकाला था हम लोग ने, याद करो। हाँ समझ गया ना, वही बात कर रहा हूं। तो आपको आना चाहिए ग्राम मॉलिक्यूलर मास निकालने के लिए, ये आपको निकालना पड़ेगा, ये आपके पास यूजुअली गिवन होगा, बट आपको निकालना है नंबर ऑफ मोल। आइए करते हैं, समझाते हैं। जैसे कि हमारे केस में नंबर ऑफ मोल निकालना है, क्या निकालना है? नंबर ऑफ मोल किसके? NaOH, sodium hydroxide. पहले आप क्या निकालिए, NaOH का ग्राम मॉलिक्यूलर मास निकालिए, जिसको हम मोलर मास भी कहते हैं। क्या निकालना है? GMM, gram molecular mass of NaOH। कैसे निकलेगा? Na मतलब सोडियम, इसका मास होता है 23, O इसका मास होता है 16 और H, सब वन वन एटम है, इसीलिए किसी को किसी से मल्टीप्लाई नहीं करेंगे। प्लस वन ऐड करिए, 23 प्लस 1 24, 24 और 4 16, सो you get 40 ग्राम। आपके पास आ गया इसका ग्राम मॉलिक्यूलर मास या मोलर मास आ गया। क्लियर? अब आपसे पूछा क्या था? नंबर ऑफ मोल्स। क्या पूछा है? नंबर ऑफ मोल्स। तो फॉर्मूला याद कर लिया था आपने, गिवन मास, तो आपका गिवन मास कितना है? आपके पास क्वेश्चन में मास कितना है? 160। सो आपका आंसर हो जाएगा given mass 160 gram upon molar mass 40 gram. So your answer is 4। So कितने मोल्स होंगे? नंबर ऑफ मोल्स मुझसे पूछेंगे आप, तो मैं कहूंगा सोडियम हाइड्रोक्साइड के 4 मोल्स होंगे। क्लियर है? समझ में आ गया?
क्या होगा अगर सर ये क्वेश्चन मास का ना होता तो क्या होता? ठहर जा, आओ इसी क्वेश्चन को फिर से देखते हैं। अगर ये क्वेश्चन मास का नहीं होता, वॉल्यूम का होता तो क्या होता? तो मिटा रहा हूं, ध्यान दीजिएगा। अगर आपको नंबर ऑफ मोल्स ही निकालना है, ध्यान दीजिए, नंबर ऑफ मोल्स ही निकालना है, तो आपको गिवन वॉल्यूम, तब आपको वॉल्यूम दी रहेगी, है ना, तो आप क्या करेंगे, आप मोलर वॉल्यूम से डिवाइड कर देंगे। किससे डिवाइड करेंगे? Molar volume. अरे ये कितनी होती है? मैंने पहले ही बताया था, आपकी मोलर वॉल्यूम ऑलरेडी नोन है आपको। अगर आप डेसीमीटर क्यूब में लिखना चाहते हैं, लीटर में लिखना चाहते हैं, आपको जो गिवन वॉल्यूम है डेसीमीटर क्यूब में है, तो आप नीचे वाली वॉल्यूम भी 22.4 डेसीमीटर क्यूब ही लिखेंगे। अगर वॉल्यूम सेंटीमीटर क्यूब में दी है आपको गिवन वॉल्यूम, तो आप नीचे वाली वॉल्यूम भी सेंटीमीटर क्यूब में लेंगे। कितनी लेंगे तब आप? 22,400 सेंटीमीटर क्यूब। प्लीज याद कर लीजिए, ये फिक्स है, नीचे फिक्स है, यही लिखना है। इस बार वॉल्यूम निकाली नहीं है, you know the volume, इस बार वॉल्यूम निकाली, जबकि मैंने इससे पहले मोलर मास के बारे में बोला कि आपको निकालना पड़ेगा, हर बार, हर बार आपको निकालना पड़ेगा। यहां पे आपके पास क्या है, मोलर वॉल्यूम आपके पास नोन है, फिक्स है, यही लिखनी है आपको, ठीक है। आपको इस बार भी क्या हो जाएगा, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल आ जाएगा, ठीक है, नंबर ऑफ मोल्स आ जाएगा। चलो आगे बढ़ते हैं और आपको आगे ले चलते हैं। इस बार क्या करना है, mass of one atom, O O O, mass of one atom of oxygen. पहले बात करो ऑक्सीजन की। जैसे ही मुझे एक ऑक्सीजन की बात करोगे एटम की, तो मास ऑफ ऑक्सीजन एटम कितना होता है? आप कहोगे सर 16 ग्राम। सही है, सही है। अब आपको यह भी पूछा है कि एक एटम का मास चाहिए भाई, तो अब आपको थोड़ा सा आगे बढ़ना पड़ेगा, एक स्टेटमेंट पे बढ़ना पड़ेगा। थोड़ा ध्यान से देखिएगा कि कब क्या लगना है इसमें। देखिए वन मोल, प्लीज ध्यान से देखिएगा, ये वेरी इंपॉर्टेंट है। One mole of any substance, कोई भी सब्सटेंस हो, कोई भी सब्सटेंस हो, हाँ कार्बन हो, नाइट्रोजन हो, हाइड्रोजन हो, कोई भी, one mole of any substance किसके बराबर होता है? उसके मोलर मास के बराबर होता है।
मैंने लिखा एम मास मतलब मोलर मास, जिसको हम कहते हैं जीएमएम, ग्राम मॉलिक्यूलर मास, या मोलर वॉल्यूम के बराबर होता है। अभी मैंने सिखाया मोलर वॉल्यूम कितनी है, 22.4 डेसीमीटर क्यूब है, याद है अभी बताया था। तो फिक्स है, वन मोल ऑफ कोई भी सब्सटेंस होगा उसकी वॉल्यूम फिक्स है, फिक्स एट एसटीपी उसकी वॉल्यूम 22.4 है, है, है। और किसके बराबर है, वन मोल ऑफ गैस जो है, वन मोल ऑफ सब्सटेंस जो है वो 6.022 into ten to the power 23। अब इसके आगे आप लगा सकते हैं एटम्स, इसके आगे लगा सकते हैं आप मॉलिक्यूल्स, इसके आगे आप लगा सकते हैं आयंस, इसके आप लगा सकते हैं आगे इलेक्ट्रॉन्स। जो लिखिए क्या फर्क पड़ता है, देखा आपने। तो one mole, one volume, sorry one mole किसने बराबर है, वन मोल इन सब के बराबर है, वन मोल मोलर मॉलिक्यूल के बराबर, मोलर मास के बराबर है, वन मोल मोलर वॉल्यूम के बराबर है। देखा, ये याद कर लीजिए। जब आपने ये याद कर लिया, ये लाइन याद कर ली, आपका चैप्टर आपके दिमाग में है। आइए हम इसको बढ़ते हैं इस पे, चलिए ऊपर आते हैं। तो हमारे पास क्या दिया हुआ है, हमारे पास पता करना है मास ऑफ वन एटम। तो इसमें जो 16 ग्राम है, है ना, इसमें नंबर ऑफ एटम कितने हैं, तो आपको मालूम चल गया है कि 16 ग्राम में कितने एटम होंगे, क्योंकि फिक्स है, फिक्स है। क्या फिक्स है, कितने एटम होंगे, इतने एटम होंगे। तो आप लिखेंगे कि 6.022 into ten to the power 23 atoms किसके, ऑफ ऑक्सीजन का मास 16 ग्राम है। तो एक एटम का मास पूछ रहा है। क्लियर है? अब तो कह दो क्लियर है। हाँ एकदम क्लियर है। तो एक एटम का मास कैसे निकालेंगे, आप निकालेंगे, जगह मेरे पास थोड़ी कम है, आप निकालेंगे एक एटम का मास है, कुछ थोड़ा छोटा कर दे लाइन को, एक एटम का मास है 16 डिवाइडेड बाय 6.022 10 to the power 23। देखिए 10 टू द पावर 23 को तो डिवाइड नहीं करना है, ठीक है, बस आप इसको डिवाइड कर दीजिए। किसको डिवाइड करिए, 16 को डिवाइड कर दीजिए 6.022। हाँ भाई ये तो फिक्स है, इसी नंबर का नाम है एवोगैड्रोस नंबर, सिंबल है Na, याद रखेंगे। हाँ 6.022 Two point six six divide करने पे आएगा, 16 को डिवाइड किया 6 से, और ये जो वैल्यू जब ऊपर जाएगी तो हो जाएगा 10 to the power minus twenty three. आगे आप लगा दीजिए ग्राम। माइनस ट्वेंटी थ्री क्यों किया है आप जानते ही हैं, वो डिनोमिनेटर में है, आपने न्यूमरेटर में पुट करना है। ये आपका मास आ जाएगा। आपसे पूछा था मास ऑफ वन एटम। इसी क्वेश्चन में सेकंड पार्ट में देखिए क्या लिखा है, वन मॉलिक्यूल ऑफ ऑक्सीजन। पहले आप मॉलिक्यूल ऑफ ऑक्सीजन की बात करिए तो जब हम मॉलिक्यूल की बात करते हैं तो ऑक्सीजन एक डायटोमिक गैस है। क्या? ऑक्सीजन एक डायटोमिक गैस है। तो one molecule, one molecule of oxygen is O2, that means 16 into 2, that means 32 gram. तो ये सब कुछ सेम है, इस बार बस मास क्या लेंगे, वन मॉलिक्यूल का मास लेंगे सिक्सटी थर्टी टू ग्राम। तो अब आपके पास तो वन मॉलिक्यूल का निकालना है, ठीक है ना, तो वन मॉलिक्यूल का निकालना है मास, आपके पास है six point zero two two into ten to the power twenty three molecule का मास, मॉलिक्यूल ऑफ ऑक्सीजन का मास है कितना, 32 ग्राम। हाँ भाई, इससे निकाला आपने ना, ये रहा, आपने इससे निकाल लिया, ठीक। तो अब वन का निकाल दीजिए सिमिलरली, क्या कहते हैं, आ जाएगा, पक्का आ जाएगा। थोड़ा सा इसको मिटा दूं, चलो अब आप कह रहे हैं मुझे आ जाएगा, चलिए निकालेंगे। कैसे निकालेंगे, आप निकालेंगे 32 divided by six point zero two two ten to the power twenty three. Similarly ऐसे ही डिवाइड करके आप निकाल लेंगे। क्लियर है? आंसर बता दूं उसका भी। हाँ भाई, इसका डबल कर दो ना, five point three two ten to the power minus twenty three gram, ये आपका आंसर हो जाएगा। चलिए आगे कर जाते हैं, रुकना नहीं है। और अगला क्वेश्चन और भी आसान है। हाँ भाई, कभी कभी मैं बहुत आसान क्वेश्चन डिस्कस कर लेता हूं आपके साथ। क्या कहते हैं, चलिए देखते हैं। सबसे पहले पूछा क्या है, how many moles of sulphur. पूछा आपसे सल्फर एटम्स के बारे में है, ऑक्सीजन एटम्स के बारे में है। किसका किसका एटम बताना है आपको, सल्फर और ऑक्सीजन। सल्फर का एटम्स बताना है, ऑक्सीजन के एटम्स बताने हैं। किसके अंदर, सल्फ्रिक एसिड। तो H two S O four, तो इसमें सल्फर है एक, वन एटम, वन मोल, एटम नहीं, वन मोल क्या कहते हैं? सल्फर क्या कितना है? वन मोल ऑफ सल्फर, और इसी में ऑक्सीजन कितना है? ऑक्सीजन का नंबर है फोर, तो फोर मोल्स ऑफ ऑक्सीजन। क्या मुझे H2SO3 में और सल्फर डाइऑक्साइड में आप नंबर बता पाएंगे मोल्स? डेफिनेटली बता देंगे। इसी तरीके से आपको इसका नंबर ऑफ मोल्स बताना है, बता देंगे। चलो, बहुत सिंपल क्वेश्चन था ये वाला। आइए थोड़ा इसको ध्यान से देखना पड़ेगा, तब आपको बात समझ में आएगी। अब आपके पास है टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पता करना है। क्या नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स फाइंड करना है, किसमें? 1.6 ग्राम ऑफ मीथेन में। चलिए दो तरीके से कर सकते हैं। सबसे पहला कि आप पहले मोल पता कर लीजिए। क्या चीज? मोल, नंबर ऑफ मोल का फॉर्मूला मैंने दिया, क्या? Given mass upon gram molecular mass या मोलर मास। ठीक, मैंने कहा ग्राम मॉलिक्यूलर मास आपको खुद निकालने आना चाहिए। मीथेन का फॉर्मूला होता है सी एच फोर, कार्बन होता है एटॉमिक नंबर ट्वेल्व और हाइड्रोजन इज वन और एटम है चार, तो वन इंटू फोर फोर, तो twelve plus four gives you sixteen, तो ग्राम मॉलिक्यूलर मास आ गया सिक्सटीन आ गया। चलो गिवन मास है कितना? one point six upon sixteen, divide करेंगे, डिवाइड करेंगे तो क्या वैल्यू आएगी? आपका आंसर आ जाएगा जीरो पॉइंट वन, आपका आंसर आ जाएगा जीरो पॉइंट वन। डिवाइड कर लीजिए, चेक कर लीजिए, आपके पास नंबर ऑफ मोल आ गया जीरो पॉइंट वन मोल, है ना, one point six divided by sixteen. पर आपसे तो मोल पूछा ही नहीं था सर, तो क्यों क्या? तो हमने बताया था आपको कि one mole, one mole of methane कितना होता है? Six point zero two two ten to the power twenty three electron होता है। याद करिए, यही है मोल, यही है एवोगैड्रो नंबर। एक मोल में फिक्स है कि इतना ही इलेक्ट्रॉन होगा, इतना ही एटम होगा, इतना ही मॉलिक्यूल होगा, हाँ आयंस भी होंगे। तो पॉइंट वन मोल में कितने होंगे? मैंने पॉइंट वन मोल कहां से निकाला? ये रहा पॉइंट वन मोल, ठीक है ना। हमने पता कर लिया कि वन पॉइंट सिक्स ग्राम जो मीथेन का होता है वो पॉइंट वन मोल के बराबर होता है, है ना, नंबर ऑफ मोल के फॉर्मूले से। और पुट कर दीजिए, तो जब वन मोल की वैल्यू इतनी है तो पॉइंट वन मोल की वैल्यू कितनी होगी? तो पॉइंट वन मोल की वैल्यू हो जाएगी six point zero two two ten to the power twenty two electrons.
क्या कहते हैं मेरे सुपरस्टार्स? ये बात हुई, समझ में आ गया 22 क्यों हुआ? क्योंकि पॉइंट वन से क्या हो गया, हाँ एक टेन, एक पावर टेन कम हो गया। क्या कहते हैं, क्लियर है पक्का? चलो आगे बढ़ जाते हैं, रुकना नहीं है, थमना नहीं है जब तक टॉपिक पूरी क्लियर ना हो जाए, क्योंकि आप टालते हो, प्रोक्रेस्टिनेट करते हो, और सच्चा सुपरस्टार ये गलतियां नहीं कर रहा होता है। हाँ, वेपर डेंसिटी की बात करते हैं अब। अब मैंने कहा था एक एक टॉपिक पे डिस्कशन करूंगा, एक एक टॉपिक का मीनिंग बताऊंगा, एक एक टॉपिक पर न्यूमेरिकल कराऊंगा और उस पर ढेर सारा, यस ढेर सारी तैयारी करेंगे। चलिए देखते हैं, वेपर डेंसिटी की बात कर रहा था तो वेपर डेंसिटी है क्या और इसका क्या रिलेशन है। चलिए, वेपर डेंसिटी, वेपर डेंसिटी अगर किसी गैस की निकाली जाती है तो वो एक रेशियो से निकलती है। कैसे? उसका mass of equal volume of gas and hydrogen, मतलब किसी भी गैस को वेपर डेंसिटी निकालना हो तो आपको क्या करना होगा, मास ऑफ उस गैस को किससे डिवाइड करना होगा, मास ऑफ हाइड्रोजन से। मतलब कंपैरिजन में किससे करना है, वेपर डेंसिटी जब भी निकालनी होगी तो आपको हाइड्रोजन से कंपेयर करना होगा। ठीक, ये रहा फॉर्मूला। ठीक, अब आता है जब एवोगैड्रोज लॉ हमने पढ़ा तो हमने पढ़ा था कि गैसेस के वॉल्यूम, ध्यान से सुनिएगा, गैसेस के वॉल्यूम सेम टेम्परेचर प्रेशर पे सेम रहते हैं और जितना वॉल्यूम होता है उतना ही मॉलिक्यूल भी होता है। याद है ना, अगर वॉल्यूम सेम है तो मॉलिक्यूल सेम है, रूल था ये वाला। अब आता है एक फॉर्मूला है, two into vapour density multiply करेंगे वेपर डेंसिटी को टू से, तो आपके पास क्या आ जाएगा, रिलेटिव मॉलिक्यूलर मास। इसका मतलब है किसी का भी रिलेटिव मॉलिक्यूलर मास निकालना हो, आप क्या करिए, उसकी वेपर डेंसिटी को टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए। फिर से उल्टा भी कर सकते हैं, आपके पास रिलेटिव मॉलिक्यूलर मास है, आप टू से डिवाइड कर दीजिए, आपको उसकी वेपर डेंसिटी आ जाएगी। तो वेपर डेंसिटी का फॉर्मूला बन गया एक और, क्या फॉर्मूला बन गया, टू से क्यों आया आप ये पूछ रहे हैं। अरे हाइड्रोजन है नीचे, हाइड्रोजन यहाँ नीचे क्या है, H2, H2 का मास क्या होगा, one into two, that means two. तो इसका वैल्यू नीचे वैल्यू टू आ गई ना, ऊपर क्या है, रिलेटिव मॉलिक्यूलर मास। अभी टू क्रॉस होके ऊपर चला जाएगा तो क्या फॉर्मूला बन जाएगा, देखिए ना, ये टू क्रॉस होके ऊपर चला जाएगा तो two into vapour density is equal to relative molecular mass. तो किसी भी गैस का, किसी भी गैस का रिलेटिव मॉलिक्यूलर मास क्या होगा, टू इंटू वेपर डेंसिटी होगा। और या तो वेपर डेंसिटी निकालना होगा तो रिलेटिव मॉलिक्यूलर मास को डिवाइड बाय टू, टू से क्यों, क्योंकि हाइड्रोजन से कंपेयर करना है, है ना। डेफिनेशन में बताया था ना कि किससे कंपेयर करना है, हाइड्रोजन से कंपेयर करना है।
आइए एक क्वेश्चन स्क्रीन पर आ रहा है आपके, ये रहा क्वेश्चन। आइए क्वेश्चन करते हैं। आपको निकालना है vapour density of carbon dioxide. हाँ बहुत आसान है vapour density of carbon dioxide निकालना। फॉर्मूला क्या दिया मैंने अभी, वेपर डेंसिटी का फॉर्मूला दिया मैंने, कहा vapour density is equal to gram molecular mass, अरे नहीं ग्राम नहीं, रिलेटिव मॉलिक्यूलर मास, ग्राम ना हटा करके आप लिख दीजिए R M M, relative molecular mass divided by two, नीचे फिक्स है टू। कैसे? Mass of hydrogen gas H two, ठीक है। इसीलिए अब आपके पास कार्बन डाइऑक्साइड का मास आपको निकालना है, तो कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन का मास है ट्वेल्व, ऑक्सीजन का मास है सिक्सटीन इंटू टू, ये रहा टू एटम। सो आपके पास कार्बन डाइऑक्साइड का रिलेटिव मॉलिक्यूलर मास आ गया ट्वेल्व प्लस थर्टी टू। आपका जवाब अगर फोर्टी फोर है तो सही है। तो अब आपके पास वेपर डेंसिटी आ गई फोर्टी फोर अपॉन टू, आपका जवाब होना चाहिए ट्वेंटी टू ए एम यू। क्या कहते हैं? ट्वेंटी टू ए एम यू। हाँ हाँ, एटॉमिक मास यूनिट। क्लियर है? जोरदार है। चलो लाइक बनता है सर के लिए इन सब चीजों के लिए। आपका ढेर सारा प्यार भरा मैसेजेस आ रहा होता है और ये सारे सब्जेक्ट्स के नोट्स, आप परेशान हो रहे हैं नहीं, आप डाउनलोड कीजिए हमारा ऐप sirtarunrupani, और इस ऐप में स्टोर मटेरियल पे खूब सारे कंटेंट्स आपके लिए एब्सोल्युटली फ्री रखे हुए हैं। जाइए वहां से सारे नोट्स एब्सोल्युटली फ्री ले लीजिएगा। याद रखिएगा ये सब पेड नोट्स हैं, पर हमने आपके लिए सब कुछ फ्री कर रखा है और आपसे चाहते हैं ढेर सारा प्यार, ढेर सारे मैसेजेस। हाँ, आपके ही बनाए, आपके ही कहे हुए कंटेंट्स पे हम लेसन्स बना रहे होते हैं। आप जो कहते हैं उसी पर हम आगे कंटेंट्स बनाते रहते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। आपके पास वेपर डेंसिटी दी हुई है, लिखा है वेपर डेंसिटी इज एट, तो vapour density is equal to eight, what would be the volume. पूछा क्या है आपसे, देख रहे हैं दिया वेपर डेंसिटी है, पूछ रहा है volume occupied by twenty four gram of gas at STP. चलिए पहले हम इस गैस का मास जाने कितना है। जब वेपर डेंसिटी टू एट है तो ग्राम मॉलिक्यूलर मास का फॉर्मूला होता है टू इंटू वेपर डेंसिटी। अभी फॉर्मूला दिया था मैंने ये वाला, अभी मैंने ये फॉर्मूला दिया है, वेपर डेंसिटी को मल्टीप्लाई बाय टू कर दीजिए, आपको ग्राम मॉलिक्यूलर मास आ जाएगा। अगर आप ग्राम में निकालना चाहते हैं, और अगर आप एएमयू में निकालना चाहते हैं तो बस वहां पर क्या हो जाएगा, आरएमएम लिख दीजिएगा बस, ठीक है। तो two into eight that is sixteen gram. तो आपने क्या निकाल दिया, इस गैस का वॉल्यूम, सॉरी मास निकाल दिया, gram molecular mass of gas निकाल दिया। अब हमें मालूम है कि एसटीपी में उसका वॉल्यूम कितना होता है। हाँ याद करिए, फिक्स बताया था ना कि एसटीपी पे वॉल्यूम कितना है, याद आया? तो चलिए, तो हमको मालूम है कि 16 ग्राम ऑफ गैस की वॉल्यूम फिक्स है 22.4 लीटर, यही है। 16 ग्राम की वॉल्यूम कितनी है, 22.4 लीटर है। तो 1 ग्राम की वैल्यू कितनी होगी, 22.4 लीटर डिवाइडेड बाय 16। और आपको तो किसका वॉल्यूम निकालना है, आपको वॉल्यूम तो निकालना है 24 ग्राम का। ये तो 1 ग्राम की वैल्यू आ गई ना, 24 ग्राम की वैल्यू कितनी होगी, तो 24 ग्राम की वैल्यू तो ज्यादा होगी। तो आप कर दीजिए 22.4 लीटर अपॉन 16 इंटू 24, सिंप्लीफाई कर लीजिए, 8 2 जा 8 3 जा 2 1 जा 11.4, आप मल्टीप्लाई करिए, सॉरी 11.2 मल्टीप्लाई करिए, 3 2 जा 6, 3 1 जा 3, 3 1 जा 3। So this is your volume. Sir कोई दूसरा मेथड है निकालने का? हाँ भाई, मैं आपको दूसरा मेथड भी दे सकता हूँ। ये तो हो गया यूनिटरी मेथड जैसे मैंने निकाला, एक और निकालते हैं। अब आपके पास फॉर्मूला है, आपके पास फॉर्मूला है नंबर ऑफ मोल्स निकालने का। क्या फॉर्मूला दिया था नंबर ऑफ मोल निकालने का? नंबर ऑफ मोल का फॉर्मूला है, नंबर ऑफ मोल का फॉर्मूला है क्या, given mass upon gram molecular mass, यही ना। अब आपको क्या करना है, आपके पास गिवन मास है क्या? हाँ है, आपके पास गिवन मास है उसका, उस गैस का, ये रहा eight six into two eighteen. ये क्या है, सॉरी ये इसका क्या है, ग्राम मॉलिक्यूलर मास है, गिवन मास नहीं, ग्राम मॉलिक्यूलर मास है, ये रहा।
और गिवन मास कितना है क्वेश्चन में, 24। क्या निकल आएगा सर इससे? वॉल्यूम तो नहीं आ रही है सर। अरे रुक जा भाई, थम जा भाई, इससे वॉल्यूम नहीं आ रही है, नंबर ऑफ मोल आने वाला है। और नंबर ऑफ मोल कितना आ गया हमारे पास? नंबर ऑफ मोल आ गया 1.5। हाँ डिवाइड कर दीजिए, थ्री पॉइंट थ्री अपॉइंट टू आएगा तो 1.5 आ जाएगा। चलो अब हमें मालूम है कि हमें क्या निकालना है, वॉल्यूम। और आपको ध्यान होना चाहिए कि 1 मोल की गैस की वॉल्यूम कितनी है, याद है मैंने करवाया था, तो आप निकाल सकते हैं। 1 मोल की वैल्यू होती है 22.4 लीटर, तो 1.5 मोल की वैल्यू कितनी होगी, 22.4 इंटू 1.5, हाँ 1.5 मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपका आंसर आएगा 33.6 लीटर। क्या कहते हैं, क्लियर है? हाँ मैंने आपको फॉर्मूला ये वाला दिया था, ये वाला फॉर्मूला मैंने आपको दिया था कि आप जब भी नंबर ऑफ मोल निकालना चाहते हैं आप given mass upon gram molecular mass कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। सिंपल है, आगे बढ़े, आइए। The mass of 5.6 gram decimetre cube of gas, तो आपको इस बार क्या निकालना है, देखिए आपको निकालना है इस बार आर एम एम। इस बार आपको मास, मास दे दिया है, ठीक है, आपको क्या दे दिया है, the mass of 5.6 decimetre cube is इतना। पूछा क्या है आपसे, आपको आर एम एम निकालना है। क्या फाइंड करना है, रिलेटिव मॉलिक्यूलर मास फाइंड करना है। चलिए स्टार्ट करते हैं, क्योंकि हमें गैस का वॉल्यूम मालूम चल चुका है, गिवन वॉल्यूम है, ठीक है। सबसे पहले आप नंबर ऑफ मोल्स निकाल दीजिए। सर ये बार बार नंबर ऑफ मोल्स ये कैसे निकलेगा? अरे बताया तो आपको, given volume upon molar volume. हाँ याद करिए, फिक्स है, मैंने करवाया है आपको, याद नहीं याद है? आइए करते हैं। आपकी गिवन वॉल्यूम कितनी है, 5.6, मोलर वॉल्यूम कितनी है, 22.4, याद है? ये भी डेसीमीटर क्यूब में है, 22.4 डेसीमीटर क्यूब में है। पॉइंट हट जाएगा, हाँ कितना आएगा, 56 फोर जा, तो आपकी वैल्यू आ रही है वन अपॉन फोर, या आप सिंपली पॉइंट टू फाइव लिख सकते हैं। क्या आ गया आपके पास? नंबर ऑफ मोल्स आ गए। चलिए अब आपके पास नंबर ऑफ मोल है, पर आपसे नंबर ऑफ मोल तो फिर नहीं पूछा है। हाँ भाई कोई बात नहीं, फिर से देखिए नंबर ऑफ मोल का फॉर्मूला। नंबर ऑफ मोल का फॉर्मूला टू, दूसरा फॉर्मूला क्या है? वो है given mass, given mass upon relative molecular mass. याद आया? Given mass upon relative molecular mass. और आपको तो फाइंड करना है रिलेटिव मॉलिक्यूलर मास, तो ये रिलेटिव मॉलिक्यूलर मास ऊपर चला जाएगा, नंबर ऑफ मोल आप निकाल चुके हैं, है ना आसान तरीका करने का। हाँ I am very sure कि आप समझ गए हैं। तो रिलेटिव मॉलिक्यूलर मास का फॉर्मूला आपके पास आ गया, गिवन मास, गिवन मास आपके पास है 12 ग्राम, सो 12 डिवाइडेड बाय 0.25, डेसिमल हटा दीजिए, ऊपर आ जाएगा 100 और आपके पास हो जाएगा आंसर। हाँ भाई 25 वन जा, 25 फोर जा, 48 ग्राम। हाँ आपने पूछा रिलेटिव मॉलिक्यूलर मास, क्योंकि आपका मास यहाँ पे ग्राम में आ रहा है तो आप इसमें भी लिखेंगे ग्राम। क्या कहते हैं, समझ में आ गया? पक्का? अच्छा लगा? क्या बात है, सुपर। समझ आना चाहिए। मेरी एक ही कोशिश है, मेरे सुपरस्टार्स जो इस तरीके से इस साल जिन्होंने जबरदस्त तरीके से पेपर दिया। हाँ मैं शायद आपको बता नहीं सकता कि मैं कितना प्राउड महसूस करता हूं कि मेरे इस एफर्ट को आपने यह सराहा, पसंद किया और आपने उससे डबल मेहनत की। यस, जो आप करें मैं उससे डबल करने की कोशिश करूंगा। हाँ सच कह रहा हूं, जितनी आप मेहनत कर रहे हो उससे डबल मेहनत मैं करने की कोशिश करूंगा ताकि आपसे, यस आपसे डबल तैयारी के साथ आऊं। चलो रुकना नहीं है, थमना नहीं है जब तक हमारा ये पार्ट खत्म नहीं होता है। कैलकुलेट द वॉल्यूम, यस पूरा चैप्टर एक शॉट में, पूरा Mole Concept Stoichiometry एक शॉट में आपके सिलेबस 2024 के अकॉर्डिंग। सच में आपका पूरा सिलेबस यही कवर कर दूंगा, यही मेरा प्रॉमिस है आपसे। चलिए आपको निकालना है इस बार क्या है, आपको निकालना है वॉल्यूम। ओ ओ स्क्रीन लाल हो गई। आपको निकालना है वॉल्यूम किसकी? Volume of 320 gram of sulphur dioxide. निकालना क्या है? वॉल्यूम।
और आपके पास क्या दिया हुआ है आपको, एट एसटीपी कह रहा है। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले हम निकालते हैं इसका ग्राम मॉलिक्यूलर मास। ये तो हमें आता है, ग्राम मॉलिक्यूलर मास कैसे आएगा, सल्फर और ऑक्सीजन। सल्फर का मास है 32, ऑक्सीजन का मास है 16 इंटू टू, सो 32 प्लस 32 कितना हो गया, 64 ग्राम। तो ये तो हमने निकाल दिया। आइए सबसे पहले निकालते हैं नंबर ऑफ मोल्स। सर पूछा नहीं है आप क्यों निकाल रहे हैं नंबर ऑफ मोल्स, बताया तो नंबर ऑफ मोल्स का फॉर्मूले से ही आप क्रॉस क्रॉस करके वैल्यू निकाल सकते हैं। नंबर ऑफ मोल्स के फॉर्मूले से ही आप नंबर ऑफ मोल निकालिए, आपका आंसर आ जाएगा। देखिए नंबर ऑफ मोल्स का फॉर्मूला है given mass upon molar mass, यही रूल था। आपके पास गिवन मास कितना है क्वेश्चन में देखिए 320। मोलर मास आप निकाल चुके हैं जिसको हम ग्राम मॉलिक्यूलर मास कहते हैं, 64 डिवाइड करिए, 64 वन जा 64 फाइव जा, सो नंबर ऑफ मोल्स आ गए हैं आपके पास 5। बट आपका आंसर खत्म नहीं है, अभी आपको निकालना है वॉल्यूम। फिर लगाइए नंबर ऑफ मोल्स का फॉर्मूला। अरे सर दोबारा नंबर ऑफ मोल का फॉर्मूला, हाँ भाई इस बार आपने क्या किया, वॉल्यूम का फॉर्मूला लगाया, पर निकालना क्या है, निकालना तो निकालना तो निकालना तो आपको वॉल्यूम है, ठीक है। इसीलिए given volume given volume upon molar volume. याद रखिएगा मोलर वॉल्यूम फिक्स है, जब जब बोलेगा एसटीपी तो वॉल्यूम हमें पता है 22.4 डेसीमीटर क्यूब। हाँ पुट कर दीजिए। आइए स्टार्ट करें। नंबर ऑफ मोल्स आपने निकाला, अभी जस्ट निकाला 5, तो नंबर ऑफ मोल की जगह आप 5 पुट कर दीजिए। गिवन वॉल्यूम आपको निकालनी है, वो वॉल्यूम जो आपको फाइंड करनी है, अपॉन मोलर वॉल्यूम, हाँ molar volume 22.4 decimetre cube. Cross कर दीजिए, 5 को मल्टीप्लाई करिए, 5 4 जा 20, 5 2 जा 10 और 2 12, 5 1 जा 5 2 जा 10 और 1 11। सो आपके पास आ गया 112 decimetre cube volume of sulphur dioxide. क्या कहते हैं, सही है, समझ में आ गया है? कितना बेसिक चीज है, देख लीजिए, देखने में भयानक है पर कर आप बार बार वही रहे हैं, आप कर बार बार यही फॉर्मूले से रहे हैं। एक फॉर्मूला दिमाग में बैठा लिया है और उसी फॉर्मूले को बस यस मिसिंग फिगर की तरह यूज करते रहो, है ना। Number of mole given mass upon molecular mass, या दूसरा formula number of mole is equal to given volume upon molar volume. चलो आगे बढ़ते हैं, परसेंटेज कंपोजिशन। हाँ, परसेंटेज कितना आया मार्क्स का तुम्हारा, कई बार लोग पूछते हैं तुमसे, तो कैसे निकालोगे? तो जब आपको परसेंटेज निकालना होता है आपका, तो परसेंटेज ऑफ मार्क्स ऑब्टेन्ड ये निकालना है तुम्हें, ठीक है। तो क्या करेंगे आप, जितना मार्क्स आपने प्राप्त किया है, marks obtained upon total marks into 100। याद रखिएगा जब जब आपको परसेंटेज निकालना है तो मल्टीप्लाइड बाय 100 जरूर करना है। यही चीज परसेंटेज कॉम्पोजिशन भी सिखाता है। परसेंटेज कॉम्पोजिशन कहता है कि किसी भी एलिमेंट का, किसी भी एलिमेंट का आपको परसेंटेज निकालना है, आप उस एलिमेंट का वेट ऊपर करिए, न्यूमरेटर में रखिए, ग्राम मॉलिक्यूलर मास मतलब आपको टोटल मास या कहें टोटल वेट नीचे करिए और मल्टीप्लाई बाय 100 कर दीजिए। एक एग्जांपल के रूप में आपके पास स्क्रीन पे ये दिया हुआ है, आपको फाइंड करना है percentage of water of crystallization. तो वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन कहां पर है? सोडियम कार्बोनेट में ये रही टेन एच टू ओ, इसका मास निकालना है, किसका, सॉरी इसका परसेंटेज निकालना है टेन एच टू ओ का। पहले टोटल का मास निकालते हैं, पहले पूरे पूरे सोडियम कार्बोनेट क्रिस्टल्स का, हाँ पूरे का मास निकालते हैं। तो 23 इंटू टू ये रहा सोडियम का 23। आपको मास पहले 20 एलिमेंट के आने चाहिए प्लीज, का कैल्शियम तक, हाइड्रोजन से कैल्शियम तक का मास प्लीज आप याद कर लीजिए, क्वेश्चंस में दिए रहते हैं मास, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, बट पहले 20 के मास आपको याद होने चाहिए। और फिर कार्बन का मास है 12, ऑक्सीजन का मास है 16 इंटू थ्री और plus 10 into eighteen, so total mass आ रहा है 286। अब आपको पता किसका करना है, सिर्फ वाटर वाले पार्ट का, और वाटर वाले पार्ट का मास कितना है 10 इंटू एटीन, टेन एच टू ओ, इसीलिए 10 into eighteen. So 180 upon two eighty six into hundred, जब आप सॉल्व करेंगे आपका आंसर आएगा परसेंटेज में 62.9%। आइए एक क्वेश्चन स्क्रीन पे हमारे पास आ गया है, पेन उठाइए, स्टार्ट करिए, मुझसे पहले करिए, और या तो मेरे वीडियो को पॉज कर दीजिए, हाँ वीडियो को पॉज कर दीजिए और सॉल्व करिए और मुझसे आंसर मैच कराइए। चलिए स्टार्ट करते देखते हैं आप में से कौन सही कर रहे हैं। तैयार हैं आप? चलो साथ में करते हैं। मैग्नीशियम नाइट्रेट में किसका परसेंटेज निकालना है? Percentage of magnesium. चलिए स्टार्ट करते हैं। इसमें मैग्नीशियम है, मैग्नीशियम है 24 प्लस नाइट्रोजन, नाइट्रोजन का तो मास दिया ही नहीं है, नाइट्रोजन का मास नहीं दिया है, नाइट्रोजन का मास होता है सेवन, सेवन टू फोर्टीन, फोर्टीन प्लस ऑक्सीजन का मास है कितना, sixteen multiplied by three whole bracket multiplied by two plus six multiplied by eighteen. चलिए स्टार्ट करते हैं। Twenty four plus fourteen plus fourteen plus forty eight multiplied by two और सिक्सटीन, सिक्स एट जा फोर्टी एट का एट बाकी फोर, सिक्स वन जा सिक्स और फोर टेन। हाँ चलिए जल्दी फटाफट करते हैं, जरा देखिए तो ध्यान से। ट्वेंटी टू इंटू कितना करना है, सिक्सटी टू, है ना। चलिए आइए फटाफट निकालते हैं टोटल मास कितना आ रहा है, twenty four plus one twenty four plus one hundred eight, यही निकाला है आपने, I am sure. Two fifty six आ गया आपको इसका टोटल मॉलिक्यूलर मास। पर आपको तो निकालना है परसेंटेज कॉम्पोजिशन, और परसेंटेज कॉम्पोजिशन ये कहता है कि जिसका परसेंटेज निकालना हो उसके वॉल्यूम, उसके मास को ऊपर रखो, अपॉन टोटल मास करो और इंटू हंड्रेड कर दो। किसका निकालना है, मैग्नीशियम का। मैग्नीशियम का नंबर कितना है, ट्वेंटी फोर। तो आप क्या करेंगे, परसेंटेज ऑफ मैग्नीशियम निकालना है, तो आप क्या करेंगे, मैग्नीशियम का एटॉमिक वेट ऊपर करेंगे upon gram molecular mass, that is total mass into hundred. हमारे केस में twenty four upon two fifty six into hundred. Simplify कर दें, हाँ करते हैं, देखते हैं क्या आंसर आ रहा है। इसको डिवाइड करते हैं, डिवाइड करते हैं, आंसर देखते हैं क्या आंसर आ रहा है। इसका आंसर आना चाहिए डेसिमल में, डेसिमल में करेंगे तो कितना आ जाएगा, ट्वेंटी एट थ्री जा एट थ्री जा एट टू जा, कितना आ रहा है, three hundred upon twenty nine point three seven five. क्या बात है, आपने निकाल दिया है, वेल डन। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो परसेंटेज कॉम्पोजिशन सबसे आसान टॉपिक होगा मुझे लगता है इस पूरे चैप्टर में। क्यों? क्योंकि आपको सिर्फ परसेंटेज ही तो निकालना है। अब आता है इंपेरिकल फॉर्मूला। हाँ भाई, दूसरा नाम भी देख लो उसका, सिंपल फॉर्मूला। अगर किसी का सिंपलेस्ट नंबर पता चल जाए, किसी कंपाउंड में सिंपलेस्ट नंबर ऑफ एलिमेंट पता चल जाए, तो वो उसका इंपेरिकल फॉर्मूला बन जाता है। चलो एक एग्जांपल समझाते हैं। तो अगर कहीं लिखा हुआ है C two H ten O six, ये एक बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड फॉर्मूला है जिसमें actual number of carbon, actual number of hydrogen और ऑक्सीजन शो किया जा रहा है। कुछ इस तरीके से भी हो सकता है, C O three H five O three H five two. Sir ये क्या कर दिया आपने? अरे भाई मैंने कुछ नहीं किया, मैंने इसी को दोबारा लिख दिया, देखो ध्यान से। हाँ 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 सही कह रहा हूं, ये कॉम्प्लिकेटेड वे है जिसमें total number of elements present किया जा रहा है, ये इंपेरिकल फॉर्मूला नहीं है। अब इसको सिंपलेस्ट कर देते हैं। जब आप इसको सिंपलेस्ट करेंगे देखेंगे ये सब का एक कॉमन फैक्टर है, वो है टू। अब आप देखेंगे ये तीनों ही टू से सिंप्लीफाई हो रहे हैं, कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। ये जो सिंपलेस्ट निकाला गया, क्या सिंपलेस्ट फॉर्मूला इसका बनाया गया, इसमें जो सिंपलेस्ट रेशियो में था, डेसिमल में अलाउड नहीं है यहाँ पर, मतलब यहाँ पर 2.5 नहीं लिख सकते, कार्बन 2.5 हाइड्रोजन 1.5 ऐसे नहीं कर सकते, आपको नंबर में ही लेना है, सिंपलेस्ट होल नंबर में लेना है। इसको कहते हैं हम लोग क्या, इंपेरिकल फॉर्मूला। जबकि मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या बताता है, एक्चुअल फॉर्मूला बताता है। ठीक सुन रहे हैं आप, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला में एक्चुअल नंबर ऑफ फॉर्मूला, मतलब ये जो दिया था है ना, C six H twelve O six, ये सही में एक एक्चुअल नंबर ऑफ एटम्स हैं, एक्चुअल नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं, ये मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है। इसको सिंप्लीफाई कर देंगे तो बन जाएगा इंपेरिकल फॉर्मूला। तो आइए समझते हैं इंपेरिकल फॉर्मूला कैसे निकाला जाए। बहुत सिंपल, बहुत कंपलसरी टॉपिक है और आपको इसे करना ही पड़ेगा। इस पे बेस्ड क्वेश्चन श्योर शॉट आ रहे हैं। हाँ, बोर्ड का पेपर अभी बहुत दूर है कहूंगा, मार्च में है, पर मैं आज कह रहा हूं आपको, हाँ आज तुम लोगों को कह रहा हूं कि ये क्वेश्चन, हाँ यही क्वेश्चन नहीं, इस पर बेस्ड क्वेश्चन आपके बोर्ड में आ रहा है। So please be very careful, इस क्वेश्चन से कोई लापरवाही नहीं चलेगी। क्या निकालना है आपको? इंपेरिकल फॉर्मूला निकालना है। पांच कॉलम्स बनाने हैं आपको। कितने? पांच कॉलम होने चाहिए। आइए पांच कॉलम बना दिए हमने। पहले कॉलम में लिखिए एलिमेंट, दूसरे कॉलम में लिखिए परसेंटेज, तीसरे कॉलम में लिखिए एटॉमिक वेट, चौथे कॉलम में लिखिए एटॉमिक रेशियो, पांचवें कॉलम में लिखिए सिंपलेस्ट रेशियो। चलिए स्टार्ट करते हैं। मैंने कहा था पांच कॉलम की जरूरत है हमें, ठीक है, एक एक करके हम लोग इसका इस्तेमाल करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं एलिमेंट की। तो आपके पास एलिमेंट क्या दिया हुआ है? नाइट्रोजन और हाइड्रोजन। लिखिए एलिमेंट में नाइट्रोजन और लिखिए हाइड्रोजन, दो एलिमेंट है। याद रखिएगा कि आपको इसका टोटल परसेंटेज हमेशा हंड्रेड ही मिलेगा। सही सुन रहे हैं आप, परसेंटेज का टोटल हंड्रेड ही आएगा। नहीं अगर हंड्रेड है तो आप हंड्रेड देख लीजिएगा, आना चाहिए, ठीक है। जैसे इसमें नाइट्रोजन का वेट दे दिया है, परसेंटेज सॉरी दे दिया है 82.38, ठीक। हाइड्रोजन का परसेंट अगर नहीं भी दिया होता, अगर नहीं भी दिया होता तो हमें मालूम है कि यहां पर दो ही एलिमेंट है। हाँ, जितने भी एलिमेंट्स हैं सबका परसेंटेज ऐड करने पे हंड्रेड ही आएगा। You know it because hundred is the total of everything, है ना। तो अगर अब दो ही एलिमेंट है, एक नाइट्रोजन और एक हाइड्रोजन, तो अगर नाइट्रोजन का पता चल गया तो हाइड्रोजन का सिक्सटी सॉरी सेवनटीन पॉइंट सिक्सटी फोर होगा। गिवन होगा, नहीं भी दिया होगा, मैंने कहा दूसरे एलिमेंट का, तो हम हंड्रेड से माइनस करके निकाल सकते हैं। अब आपके पास एटॉमिक वेट भी गिवन है, नाइट्रोजन का एटॉमिक वेट फोर्टीन है, हाइड्रोजन का एटॉमिक वेट वन है। चलिए थोड़ा ध्यान से करिएगा, ध्यान से सुनिएगा मेरी बात को, हाँ ध्यान से। क्या निकालना है आपको? Atomic ratio. क्या फॉर्मूला था एटॉमिक रेशियो का? एटॉमिक रेशियो के लिए क्या करना होता है आपको? परसेंटेज को डिवाइड करना होता है एटॉमिक वेट से। That means मेरे केस में परसेंटेज है 82.38, थोड़ा कैलकुलेशन अपनी स्ट्रांग रखिएगा, डिवाइडेड बाय 14। क्या आएगा इससे आपका? आपका जो वैल्यू आएगी उसका नाम है ए आर। शॉर्ट फॉर्म में मैंने लिखा है एटॉमिक रेशियो। डिवाइड करिए, याद रखिएगा दो डेसिमल से अधिक प्लेस मत निकाला करिए। अगर तीन चार डेसिमल प्लेस आ भी रहा है ना, प्लीज सिर्फ दो डेसिमल प्लेस तक सॉल्व करिए। हाँ, मतलब डेसिमल के बाद दो नंबर तक। जैसे हमारे केस में आ रहा है डिवाइड करने पे 5.88, आगे बढ़िए, अब दूसरा पार्ट में आपको फिर से करना है एटॉमिक रेशियो। परसेंटेज है आपका 17.64 डिवाइड बाय 1। अरे 1 से क्या डिवाइड करना है, वही आ जाएगा और क्या है। सो आपका तो आ जाएगा 17.64। तो आपने क्या निकाल दिया, एटॉमिक रेशियो निकाल दिया, है ना, एटॉमिक रेशियो निकाल दिया। थोड़ा सा इसको साफ कर दें क्या, हाँ थोड़ा सा क्लीन कर दे रहे हैं। आपने एटॉमिक रेशियो निकाल दिया 5.88 और दूसरा आया 17.64। ठीक, अभी खत्म नहीं है, अभी एक स्टेप बाकी है। तो सिंपलेस्ट रेशियो बताता है, सिंपलेस्ट नंबर ऑफ एटम्स बताता है एम्पिरिकल फॉर्मूला। हाँ, डेफिनेशन में था ना, सिंपलेस्ट रेशियो है, क्या बताता है, simplest whole number ratio of atoms बताता है। यही ना करता है, यही निकालना है हमें, इसीलिए नाम है, क्या टॉपिक है आगे, सिंपलेस्ट रेशियो निकालना है हमें, हमें निकालना है सिंपलेस्ट रेशियो। इसके लिए क्या करना पड़ता है, जो एटॉमिक रेशियो आया है उसको डिवाइड करो स्मॉलेस्ट एटॉमिक रेशियो से। मैं लिख रहा हूं स्मॉलेस्ट ए आर से, मतलब जो एटॉमिक रेशियो आ गया है, जो आपका आंसर आ चुका है, उसी को डिवाइड करो छोटे वाले से। अब इन दोनों में छोटा कौन है बताओ भाई, 5.88 और 17.64, दो आए आपका एटॉमिक रेशियो। इन दोनों में जो छोटा है वो दोनों को डिवाइड करेगा। That means आप क्या करेंगे, आप सिंपलेस्ट रेशियो निकालते समय एटॉमिक रेशियो है 5.88, इसको डिवाइड करेंगे स्मॉलेस्ट वाले से, और स्मॉलेस्ट तो ये खुद है इसीलिए 5.88। यहां भी यही करेंगे, इसका एटॉमिक रेशियो है 17.64 और छोटा एटॉमिक रेशियो 5.88 है। मतलब जितने भी एटॉमिक रेशियो निकाले हैं उसमें सबसे छोटा वाला जो एटॉमिक रेशियो आएगा उसी से सबको डिवाइड करेंगे, इवन खुद को भी डिवाइड करेंगे, हाँ खुद को भी डिवाइड करेंगे। तो आपका जो पहला आंसर आ रहा है, यहां तो आंसर आ रहा है 1, यहां डिवाइड करिए आंसर आ रहा है 3। हाँ, अगर आंसर आपका 3.01 आ जाए, क्या ध्यान सुनिए, 3.001 आ जाए, 3.02 आ जाए तो उसको इग्नोर कर दीजिएगा, क्योंकि 3.0 आ गया तो उसके आगे का नंबर इग्नोर कर दीजिए। पर 3.5 आ जाए, क्या 3.5 आ जाए इन केस अगर आ जाए तो आपको दोनों को मल्टीप्लाई बाय 2 करना पड़ेगा, क्योंकि सिंपलेस्ट होल नंबर रेशियो चाहिए आपको। ध्यान सुना मेरी बात को। अब जैसे मेरे केस में 3 पॉइंट मान लीजिए 01 आ रहा है, 3.01, तो 3.01 की कोई वैल्यू ही नहीं होती है, 3.01 की कोई, इसकी कोई वैल्यू नहीं है, समझ गए ना। या और कोई नंबर देख लीजिए, जीरो फाइव आ जाए तो भी आप इग्नोर कर दीजिए, फोर ही ले लेंगे। पर आपका नंबर अगर कहीं थ्री पॉइंट फाइव आ गया है तब आप कुछ नहीं कर सकते हैं। इसको थ्री पॉइंट फाइव को अगर आता तो इसको मल्टीप्लाई बाय टू और उसके चक्कर में उसको भी मल्टीप्लाई बाय टू, क्योंकि डेसिमल को होल नंबर में कन्वर्ट करने के लिए आपने उसको मल्टीप्लाई बाय टू कर दिया, क्योंकि सिंपलेस्ट होल नंबर रेशियो चाहिए, डेसिमल नंबर नहीं चाहिए, होल नंबर चाहिए। होल नंबर बनाने के लिए अगर डेसिमल में आया होगा तो आप उसको मल्टीप्लाई बाय टू करके बनाएंगे और सिर्फ पॉइंट फाइव के केस में करेंगे। किसमें? किसमें? पॉइंट फाइव के केस में, जब यहां पे पॉइंट फाइव होगा, वरना आपको नहीं करना। चलिए अब क्लियर है। तो आपको पता चल गया कि नाइट्रोजन कितना है, वन है, हाइड्रोजन कितना है, थ्री है। ये जो सिंपलेस्ट रेशियो ये क्या बताता है? Simplest ratio number of atoms बताता है। क्या बताता है सिंपलेस्ट रेशियो? क्या बताता है? Number of atoms. अब क्लियर हो गया। तो नाइट्रोजन कितना होगा, एक, और हाइड्रोजन कितना होगा, तीन। तो आपके पास बन जाएगा एन एच थ्री। क्लियर है? पक्का? आपने empirical formula of the given compound बना दिया, इस गैस का बना दिया। याद रखिएगा अगर मुझे इस गैस का मुझे इंपेरिकल वेट निकालना हो तो अब चुटकियों में निकल आएगा। हाँ भाई, इसी इंपेरिकल फॉर्मूला से इंपेरिकल वेट निकल आएगा ना। अगर मुझे इसका इंपेरिकल वेट निकालना हो, क्या? अरे भाई ग्राम मॉलिक्यूलर मास भाई वही है। इंपेरिकल वेट निकालना हो तो बड़ा आसान है। कैसे? नाइट्रोजन का मास है 14 और हाइड्रोजन का है 3, क्योंकि वन इंटू थ्री, सो आपके पास आ गया 17 ग्राम। ये क्या है इसका? ये है इसका इंपेरिकल वेट। पूछा नहीं है इस क्वेश्चन, अगर पूछेगा तो आ जाएगा आपके पास, ठीक है। तो इंपेरिकल वेट पहले नहीं आ पाएगा, पहले आपका इंपेरिकल फॉर्मूला आएगा तभी आ पाएगा। आइए और आगे बढ़ते हैं, एक और क्वेश्चन देखते हैं। याद रखिएगा इंपेरिकल अगर वेट आ गया है तो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला भी आ जाएगा, ठीक है। आपके पास टॉपिक है, इसके बाद देखिए एक गिवन कंपाउंड है, हैज टू एलिमेंट्स। अच्छा आपको क्या दे दिया इस बार, एक्स टू वाई, ये क्या दे दिया आपको, इंपेरिकल फॉर्मूला दे दिया। चलो अच्छा किया, और आपको इसका मास भी दे दिया, एटॉमिक मास ऑफ ये दे दिया, तो इंपेरिकल वेट निकाल दीजिए। इंपेरिकल वेट निकाल दीजिए, कैसे? एक्स का मास दिया हुआ है टेन इंटू टू और y का मास दिया हुआ है फाइव, तो आपके पास आ गया ट्वेंटी फाइव। ये तो आपका एम्पेरिकल वेट आ गया। आपको निकालना है मॉलिक्यूलर वेट या मास, तो उसका फॉर्मूला होता है टू इंटू वेपर डेंसिटी और two into vapour density. Vapour density given है, सो आपके पास आ गया फिफ्टी। आपके पास एम्पेरिकल वेट भी है, मॉलिक्यूलर वेट भी है। आप निकालेंगे एन। एन क्या है? एन एक कॉमन फैक्टर है। क्या है? कॉमन फैक्टर है। हाँ भाई, कॉमन फैक्टर निकलेगा तभी आपका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला निकल आएगा। तो एन का फॉर्मूला है मॉलिक्यूलर मास या molecular weight upon empirical weight. ठीक, हमारे केस में मॉलिक्यूलर मास है फिफ्टी, इंपेरिकल मास दिया हुआ है ट्वेंटी, सॉरी ट्वेंटी फाइव, सो आपके पास एन आ गया टू। ये एन क्या करेगा? मॉलिक्यूलर फॉर्मूला बनाने में मदद करेगा। मॉलिक्यूलर फॉर्मूला बनाने के लिए आपको करना पड़ेगा इंपेरिकल फॉर्मूला। सही सुन रहे हैं आप, empirical formula multiplied by N. हमारा इंपेरिकल फॉर्मूला है X two Y multiplied by two. यही एन निकालना आपके लिए सबसे मेन था। ध्यान से सुन लीजिए, यही एन बड़े कमाल की चीज है। जब तक एन नहीं निकालेंगे तब तक आप आंसर नहीं कर पाएंगे। क्या कहते हैं? तो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला निकालने के लिए आपको कॉमन फैक्टर चाहिए। हाँ, जिसने सिंपलेस्ट रेशियो निकाला होगा, इसने निकाला होगा, एन ने निकाला होगा। तो अब आपका फॉर्मूला आ गया एक्स फोर वाई टू। क्या कहते हैं? हाँ कहते हैं, समझ में आता है तो yes, big like for me and and your your messages. आपके प्यार भरे मैसेजेस मुझे मिलते रहने चाहिए। मैं आपके हर एक मैसेज को पढ़ता हूं, सच कह रहा हूं, हर एक मैसेज को पढ़ता हूं। ये जरूरी नहीं है कि मैं आपको तुरंत जवाब दे पाऊं, क्योंकि you know I may be caught up in so many other things, but I am really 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 excited with all your messages. आपके प्यार भरे मैसेजेस मिलते रहते हैं। चलिए इस क्वेश्चन को देखते हैं और अब की बार क्या करना है। कह रहा है एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है, उसकी वेपर डेंसिटी दी हुई है, आपको कह रहा है मॉलिक्यूलर फॉर्मूला निकालना है। सबसे पहले आपको इंपेरिकल फॉर्मूला निकालना पड़ेगा। सही सुन रहे हैं आप, सबसे पहले आपको इंपेरिकल फॉर्मूला निकालना पड़ेगा।
चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला कॉलम एलिमेंट का, दूसरा परसेंटेज का, तीसरा एटॉमिक वेट का, चौथा एटॉमिक रेशियो का, पांचवा सिंपलेस्ट रेशियो का। स्टार्ट करते हैं। एलिमेंट है कार्बन, दूसरा एलिमेंट है हाइड्रोजन, तीसरा एलिमेंट है Br। तीन एलिमेंट हैं इसमें। हाइड्रोजन, चलिए कार्बन का परसेंटेज दिया हुआ है 12.67, हाइड्रोजन का 2.13 एंड ब्रोमीन का 85.11। आप ऐड करिए, तीनों का परसेंटेज मिला के 100% आ रहा होगा। एटॉमिक वेट नोन है 12, 1 और 80। आइए स्टार्ट करते हैं। पहले निकालते हैं एटॉमिक रेशियो। एटॉमिक रेशियो के लिए क्या करते हैं, परसेंटेज को डिवाइड करते हैं एटॉमिक वेट से। परसेंटेज है 12, 12.67 डिवाइड बाय 12। निकालिए क्या आंसर आ रहा है, देखिए फटाफट। 12.67 डिवाइडेड बाय 12, 1 पॉइंट कुछ आएगा ना, 1.05 है ना, समथिंग यही आएगा। मैंने कहा ना दो डेसिमल प्लेस से, दो डेसिमल प्लेस से अधिक मत करिए, ठीक है। 0.5 या 0.6 देख लीजिएगा, अलाउड हो जाएगा, ठीक है। और दोबारा डिवाइड करिए इसको, 1.06 राउंड फिगर कर देते हैं। चलिए, और यहाँ रहा 2.13 डिवाइड बाय 1, सो 2.13। लास्ट में 85.11 डिवाइडेड बाय 80 कितना आ रहा है, 1.06। तो अब सिंपलेस्ट रेशियो का क्या फॉर्मूला है? सिंपलेस्ट रेशियो का फॉर्मूला है atomic ratio divided by lowest या स्मॉलेस्ट AR। यही फॉर्मूला था। जो भी एटॉमिक रेशियो है उसको स्मॉलेस्ट डिवाइड करेंगे। तो सबसे स्मॉलेस्ट पहले फाइंड कर लीजिए, इन तीनों में सबसे स्मॉलेस्ट कौन सा है, 1.06। तो 1.06 डिवाइडेड बाय 1.06, यहाँ पर 2.13 डिवाइडेड बाय 1.06 एंड लास्ट में 1.06 डिवाइड बाय 1.06। यहाँ पे आया 1, यहाँ पे आया 2 और यहाँ पे आया 1। सो here we are, आपके पास सिंपलेस्ट रेशियो आ गया। और सिंपलेस्ट रेशियो क्या बताता है, नंबर ऑफ एटम्स। क्या बताता है ये, ये क्या आए हैं, नंबर ऑफ एटम्स आए हैं। सो अब आपके पास क्या हो गया, इंपेरिकल फॉर्मूला आ गया। इंपेरिकल फॉर्मूला होगा आपका CH2Br। ये हो गया आपका इंपेरिकल फॉर्मूला। पर सर कहीं तो ये पूछा नहीं है, देखिए कहाँ पूछा है सर। हाँ भाई मैं जानता हूं नहीं पूछा है, पर जब तक आप इंपेरिकल फॉर्मूला नहीं निकालेंगे तब तक आप इंपेरिकल वेट नहीं निकाल पाएंगे। तो इंपेरिकल वेट आ जाएगा। कैसे आएगा, कार्बन का हो गया 12, हाइड्रोजन का हो गया one into two plus eighty. So आपका इंपेरिकल फॉर्मूला से इंपेरिकल वेट निकल आया twelve plus two fourteen, fourteen plus eighty ninety four. चलिए आपने क्या निकाला, इंपेरिकल वेट भी निकाल दिया। अब आपको क्या निकालना है, एन। एन क्या है, एन कॉमन फैक्टर है जो कि इंपेरिकल मास से मल्टीप्लाई, इंपेरिकल फॉर्मूला से मल्टीप्लाई हो जाएगा। फॉर्मूला क्या है, मॉलिक्यूलर मास या weight divided by empirical mass या इंपेरिकल वेट। अरे भाई कंफ्यूज मत करो, ये केमिस्ट्री है, हाँ फिजिक्स नहीं है कि मास और वेट अलग अलग होगा। तो मॉलिक्यूलर मास कितना है आपके पास, two into vapour density, two into vapour density, ये है फॉर्मूला मॉलिक्यूलर मास का। तो two into vapour density upon molecular mass, आपका वैल्यू आई एन आ गया टू। अब आप सिंपली क्या करिए, जो आपको मॉलिक्यूलर फॉर्मूला निकालना है तो आप टू से इंपेरिकल को मल्टीप्लाई कर दीजिए, जो आपका इंपेरिकल फॉर्मूला था उसको मल्टीप्लाई बाय टू कर दीजिए। टू क्यों आया, क्योंकि एन आपका टू है। तो मेरे केस में आ जाएगा C two H four B R two. So this is your answer, empirical formula. क्या कहते हैं, है ना आसान? देखिए थोड़ा पेशेंस चाहिए, थोड़ा कैलकुलेशंस करनी पड़ेगी, थोड़ा कूलली कैलकुलेशंस करनी पड़ेगी, और मैं श्योर हूं कि आप जो मेरे बताए आप ट्रिक से फॉलो करेंगे आपका आंसर सही आएगा। बिलीव तो करो, हाँ, जिस दिन खुद पर कर लोगे यकीन, दुनिया तुम्हारे आगे झुक जाएगी। Yes, you can do anything and everything on this earth, सच में। चलिए आगे बढ़ते हैं, रुकना नहीं है। और ये जो क्वेश्चन है ये आपको दिखेगा एक केमिकल इक्वेशन पे बेस्ड क्वेश्चन है। केमिकल इक्वेशन पे बेस्ड क्वेश्चन, हाँ, मैं आपको सबसे पहले इक्वेशन बैलेंस्ड होना कंपलसरी है, ठीक है, तब आप कर पाएंगे। चलिए आइए देखते हैं, इस पर एक क्वेश्चन है स्क्रीन पर सामने। देखिए, KClO3 potassium potassium chlorate, हाँ, potassium chlorate in the presence of magnesium oxide, manganese oxide produces potassium chloride and oxygen. यह है रिएक्शन, रिएक्शन बैलेंस्ड है, आप देख पा रहे हैं, ठीक है। आपके पास दिया हुआ है, इनके वॉल्यूम्स दिए हुए हैं, ठीक है। आपको मास निकालना हो, रिलेटिव मॉलिक्यूलर मास निकालना हो, तो आप इनके एटॉमिक मास से आंसर निकाल सकते हैं, ठीक है। अब आता है इस पर बेस्ड क्वेश्चन, कैसे इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं। आइए इसका रिएक्शन देखें। हम्म, इसका रिएक्शन जो है सबसे पहले देखना है। हाँ, आपको रिएक्शन दिया रहेगा, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। हाँ, मैं बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से कह रहा हूं। A solution of common salt, that means NaCl, यह है कॉमन सॉल्ट, इसको ऐड कर रहे हैं सिल्वर क्लोराइड। हाँ, सिल्वर क्लोराइड का फॉर्मूला है A, sorry silver nitrate, AgNO3। चलिए, सिल्वर नाइट्रेट AgNO3 और गिव्स क्या लिखा है, ये दोनों मिलके क्या यील्ड कर रहे हैं, सिल्वर क्लोराइड यील्ड कर रहे हैं। क्या AgCl plus NaNO3। ये तो हो गया आपका इक्वेशन बैलेंस्ड। चेक करिए इक्वेशन बैलेंस्ड है क्या, जरा चेक करिए इक्वेशन बैलेंस्ड है। हाँ, इक्वेशन बैलेंस्ड है। आपके पास क्या करना है, निकालना क्या है, आपके पास गिवन है मास दिया हुआ है सिल्वर क्लोराइड का। कहाँ है सिल्वर क्लोराइड, ये रहा। सिल्वर क्लोराइड का मास है 0.28, ठीक है, ये रहा मास। और आपके पास मास ऑफ सोडियम क्लोराइड निकालना है, सोडियम क्लोराइड, इसका मास आपको निकालना है, ठीक है। और किसका मास निकालना है, सोडियम नाइट्रेट का, इसका मास भी निकालना है। चलिए सबसे पहले हम लोग इनका रिलेटिव मॉलिक्यूलर मास निकाल दें। हाँ, निकाल सकते हैं। सबसे पहले सिल्वर क्लोराइड का मास निकालते हैं, इसका मास निकालते हैं। हम लोग इसको कहते हैं रिलेटिव मॉलिक्यूलर मास। कैसे निकलेगा, सिल्वर का मास, एटॉमिक मास कितना है, जरा नंबर बताओ। सिल्वर का, एजी का एटॉमिक मास है, एटॉमिक वेट है, सिल्वर का एटॉमिक वेट है, क्लोरीन का तो 35.5 है, और सिल्वर का वेट है कितना, सिल्वर का एटॉमिक वेट कितना है, मैं बुकिश देखना ही पड़ेगा, 108, 108 दिया रहेगा, टेंशन आप ना लें। तो इसका टोटल मास आ रहा है 143.5। देखिए आपको सिल्वर का मास से आपको स्टेटमेंट बनानी है, बन जाएगी कि नहीं?
बहुत आराम से बन जाएगी, ठीक है ना। ये रिलेटिव मॉलिक्यूलर मास आपने निकाला और ये गिवन मास है क्वेश्चन में। Similarly relative molecular mass of sodium chloride भी निकाल दीजिए। सोडियम क्लोराइड, सोडियम का मास है 23, क्लोरीन का मास है 35.5, प्लस करिए तो आपके पास आ रहा है 58.5। चलिए स्टार्ट करते हैं। कैसे लिखेंगे आप? आप स्टार्ट इससे करेंगे क्योंकि गिवन आपके पास जो होता है वो पहली लाइन होती है। क्या जो गिवन होता है वो आपकी पहली लाइन, सिल्वर क्लोराइड आपका गिवन मास है तो उससे स्टार्ट करिए। लिखिए, क्या लिखेंगे? If 143.5 gram of AgCl weight is 0.28, तो 1 ग्राम का कितना वेट होगा? 0.28 डिवाइडेड बाय 143.5। और तीसरी लाइन में, हाँ तीसरी लाइन में जिसका आपको वेट निकालना है, आपको निकालना है सोडियम क्लोराइड का, आप सोडियम क्लोराइड का रिलेटिव मॉलिक्यूलर मास रखिए। आपको सोडियम नाइट्रेट का निकालना है, सोडियम नाइट्रेट का मास रख दीजिए। हाँ पहले निकालते हैं सोडियम क्लोराइड का, तो 58.5 ग्राम ऑफ सोडियम क्लोराइड का मास होगा 0.28 into upon 143.5 multiplied by 58.5। एकदम जैसे कहते हैं ना आप यूनिटरी मेथड लगाना है, बस स्टार्ट किससे करना है पर आपको जो गिवन डाटा है। आपके पास सिल्वर क्लोराइड का मास दिया था, देखिए इस क्वेश्चन में हमने सिल्वर क्लोराइड से ही क्वेश्चन शुरू किया। देखिए स्टार्ट किया सिल्वर क्लोराइड से कि अगर सिल्वर क्लोराइड का मास, रिलेटिव मॉलिक्यूलर मास 143.5 है तो वेट कितना गिवन है इसमें टू 0.28, तो 1 ग्राम की वैल्यू निकालेंगे और जब 1 की वैल्यू आ जाएगी तो फिर जिसकी चाहे उसकी वैल्यू निकाल सकते हैं। हाँ डिवाइड करके बताओ कितना आएगा। चलिए 0.28 डिवाइडेड बाय 143.5 और फिर उसको मल्टीप्लाई करना है 58.5 से। चलिए 0.11 ग्राम। आप एग्जैक्ट कैलकुलेशन कर लीजिएगा, आपका आंसर आ जाएगा। So this brings to the end of the entire chapter mole concept and stoichiometry. हर एक टॉपिक, हर एक टॉपिक को हमने किया, समझा और आपने भी मेरे साथ लगाया। अगर ईमानदारी से लगाया है तो मैं ये जानता हूं कि आपका ये चैप्टर क्रिस्टल क्लियर हो जाना चाहिए। और एक रिक्वेस्ट करूंगा, किसी भी, यस, किसी भी सब्जेक्ट को अगर मास्टर करना है तो पहले पहले कंसंट्रेट करिए, हाँ पहले मन बनाइए। जब तक आपके मन में कूलनेस, कामनेस नहीं होगी, जब आप तक कंसंट्रेट नहीं करेंगे, तो आप भली लाख किसी का भी वीडियो देख लीजिए, आप खुद कंफ्यूज रहेंगे। So please, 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 when you study, give your 100% and when you enjoy, enjoy 100%. खेलो मस्ती से और पढ़ो एकदम जान लगाकर। तो मिलते हैं अगले लेसन वीडियो में, आपकी पसंद के लेसन वीडियो में, जो आप कहेंगे वो हम बनाएंगे। और क्योंकि ये चैप्टर आपने ही कहा था सर Mole Concept को डिटेल बनाइए, डिटेल्ड बनाइए और एज पर करंट सेशन बनाइए 2024, और हमने वही किया जो आपने कहा। यस, ये चैनल आपका चैनल है sirtarunrupani, जिसको हम स्टार के नाम से जानते हैं। S is sir, T A is Tarun and R is star, और आप सब हमारे ही सुपर स्टार हैं। सो मिलते हैं अगले लेसन वीडियो में, आपके पसंद के वीडियो में। Bye and love you and take care. Bye from now.